आप लोगों को ये सीरीज जो है बाइलिंगुअल ही मिलेगी, लेकिन लेट ना हो इसलिए वीडियो हम पहले दे दे रहे हैं। आप लोग रिवीजन करते रहें, जो टेक्निकल वर्ड्स होंगे इंग्लिश में हम बोलते जाएँगे, ठीक है। और बाकी हम कैप्शन भी ऑन रखेंगे तो कैप्शन आप इंग्लिश में देख सकते हैं इसका। अयोध्या 30 दिसंबर 2023 प्रधानमंत्री मोदी की यात्रा होती है। अयोध्या धाम जंक्शन रेलवे स्टेशन का उद्घाटन करते हैं, साथ ही महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डे का उद्घाटन करते हैं। छह वंदे भारत ट्रेनों और दो अमृत भारत एक्सप्रेस, जो कि देश में पहली बार इसका उद्घाटन किया गया, इन दोनों तरह के ट्रेनों को हरी झंडी प्रधानमंत्री ने दी। पहली बार था जब अमृत भारत एक्सप्रेस चलाई गई देश में। अमृत भारत एक्सप्रेस क्या है? नॉन एसी स्लीपर कोच वाली ट्रेन है। अयोध्या से दरभंगा इसको रवाना किया है प्रधानमंत्री मोदी ने। दिल्ली, अयोध्या और दरभंगा, यहाँ इस रूट पर यह ट्रेन चलेगी। दूसरी ट्रेन बेंगलुरु से मालदा के लिए रवाना हुई, पश्चिम बंगाल जो मालदा है वहां पर। एक्सपोसैट मिशन एक्सरे पोलरीमीटर उपग्रह है, इसरो का पहला उपग्रह है जो एक्सरे उत्सर्जन का पता लगाएगा। भारत इस तरीके से खगोल शास्त्रीय अध्ययन के लिए उपग्रह भेजने वाला दुनिया का दूसरा देश बन गया अमेरिका के बाद। एक जनवरी 2024 को इस मिशन को P S L V C fifty eight rocket से छोड़ा गया। इरेडा भारतीय नवीकरणीय ऊर्जा विकास एजेंसी, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी में हुई, हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में है। वर्ष 2024 को इसने मानव संसाधन विकास और अनुशासन का वर्ष घोषित किया है, वर्ष 2024 को। इसरो अगले पच-, इसरो ने अभी अपने लक्ष्यों की घोषणा की, जिसमें अगले 25 वर्षों में भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन की स्थापना, स्थापना का लक्ष्य है। वहीं 2028 तक इसका पहला मॉड्यूल लॉन्च करने का लक्ष्य है। मेग जियांग पहला महासागर ड्रिलिंग जहाज है, महासागर में ड्रिल करने वाला, चीन द्वारा इसको लॉन्च किया गया, मेग जियांग। अर्थ 300, अर्थ 300, अर्थ 300 कंपनी है, उसके द्वारा इसका निर्माण किया गया है। परमाणु ऊर्जा से संचालित किया जाने वाला दुनिया का पहला यात्री क्रूज है। एटॉमिक एनर्जी से ये चले, चलेगी, ठीक है। दुनिया का पहला ये यात्री क्रूज है। वर्ष 2025 में ये लॉन्च होगा। प्रेरणा क्या है? एक सप्ताह तक चलने वाला वन वीक प्रोग्राम है, आवासीय कार्यक्रम है जो शिक्षा मंत्रालय के द्वारा नौवीं से बारहवीं कक्षा के छात्रों के लिए शुरू किया गया है, nine to twelfth. BRICS plus, BRICS में पांच नए पूर्ण सदस्य शामिल हो गए। कौन कौन? मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है। ये पांच देश शामिल हो गए ब्रिक्स प्लस में। अब ब्रिक्स में कुल सदस्य कितने हो गए हैं? दस। एस्सेकिबो क्षेत्र गुयाना व वेनेजुएला का।
विवादित क्षेत्र है। हाल ही में शांतिपूर्ण हल पर सहमति बनी है इस क्षेत्र में, इन दोनों के मध्य। गुयाना और वेनेजुएला दोनों दक्षिण अमेरिकी देश हैं। रेजुपेव स्वदेशी सड़क निर्माण तकनीक है। सीएसआईआर के सीआरआरआई जो संस्था है, केंद्र है, उसके द्वारा इसका विकास किया गया है। उच्च ऊंचाई की सड़क निर्माण में इसका प्रयोग किया जाएगा। युगांडा उन्नीसवां गुटनिरपेक्ष सम्मेलन, नॉन एलाई मूवमेंट जो सम्मेलन है उन्नीसवां, ये युगांडा में आयोजित हुआ। प्रधानमंत्री मोदी ने इसमें भाग नहीं लिया, विदेश मंत्री एस जयशंकर इसमें शामिल हुए। एफएमआर फ्री मूवमेंट रिजीम, जिसको बंद करने का निर्णय भारत ने शुरुआती इस वर्ष के शुरुआत में लिया, किसके मध्य है? भारत और म्यांमार की सीमा पर संचालित मुक्त आवाजाही व्यवस्था है। भारत में महिलाओं के लिए शीर्ष शहर सूचकांक 2023 अवतार ग्रुप के द्वारा जारी हुआ। 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में जो शीर्ष शहर हैं, चेन्नई महिलाओं के लिए सबसे सुरक्षित है। इसके बाद बेंगलुरु, पुणे, मुंबई और हैदराबाद हैं टॉप फाइव में। आठवें स्थान पे देश की राजधानी दिल्ली है। 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों में भी तमिलनाडु का तिरुचिरापल्ली पहले स्थान पर रहा। अब आपको अगर पीडीएफ चाहिए हमारे सभी वीडियोस की, कोर्सेज की, तो आप seven nine zero five nine zero one zero one eight पे व्हाट्सएप या टेलीग्राम करके मांग सकते हैं। Seven nine zero five nine zero one zero one eight पे व्हाट्सएप करके जानकारी मांग सकते हैं। व्हाट्सएप करिएगा या टेलीग्राम करिएगा, फोन बहुत कॉल्स जाती हैं तो उठ नहीं पाता है, ध्यान रखिएगा। वेटलैंड सिटी प्रत्यायन, वेटलैंड सिटी एक्रेडिटेशन, शहरी वातावरण में आर्द्रभूमि के महत्व की पहचान करने वाली स्वैच्छिक मान्यता प्रणाली है। वेटलैंड सिटी प्रत्यायन, जिसे कोप ट्वेल्व, किसका COP twelve? Conference of parties, Ramsar convention की जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का बारहवां सम्मेलन 2015 में आयोजित हुआ था, उसमें इसकी स्थापना की गई थी। हाल ही में पहली बार पर्यावरण मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा वेटलैंड सिटी प्रत्यायन के लिए तीन शहरों इंदौर, भोपाल और उदयपुर को नामित किया गया। अल्वारो वर्ष 2024 का पहला चक्रवात था। मेडागास्कर के मोराम्बे के पास ये चक्रवात आया था। एमवी वासिली गोलोविन भारत द्वारा चार्टर्ड जहाज है। अंटार्कटिका के तिरालीसवें भारतीय वैज्ञानिक अभियान के लिए केप टाउन से अंटार्कटिका के लिए रवाना हुआ। इसमें कुल 24 सदस्य शामिल हैं। भारत से 21, बांग्लादेश से एक और मॉरिशस से दो सदस्य। ग्वालियर मध्य प्रदेश, यहाँ पर वन वर्ल्ड वन हेल्थ पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित हुआ। राजमाता विजय राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय में यह आयोजन हुआ। प्रोफेसर बी आर कंबोज को चौदहवां एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार यहाँ पर दिया गया। बेंगलुरु अमेरिका के बाहर कर्नाटक के बेंगलुरु में बोइंग के सबसे बड़े परिसर का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किया गया। हैल 523 ये क्या है? उत्तर कोरिया द्वारा जल के भीतर परीक्षण है और ये है क्या? परमाणु हथियार प्रणाली है। ऑपरेशन सर्वशक्ति भारतीय सेना का जम्मू कश्मीर में आतंकवाद रोधी अभियान है। क्या नाम था इसका? ऑपरेशन सर्वशक्ति। हैदराबाद चौथी औद्योगिक क्रांति केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? हैदराबाद में, और इसके लिए तेलंगाना सरकार ने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का के साथ समझौता किया है। ई साक्षी ऐप, एमपी लैड जो योजना है, संसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना, उसके फंड की पारदर्शी निगरानी के लिए, ट्रांसपेरेंसी के लिए ई साक्षी ऐप लॉन्च किया गया है सरकार के द्वारा। बेगमपेट हवाई अड्डा हैदराबाद में स्थित हवाई अड्डा है। यहाँ एशिया का सबसे बड़ा नागरिक उड्डयन शो विंग्स India 2024 का आयोजन हुआ, जिसके दौरान बेंगलुरु और दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों को, इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स को सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डों का अवार्ड मिला संयुक्त रूप से। केरल के कोच्चि में इंटेलिजेंट इंटरनेट ऑफ थिंग्स में उत्कृष्टता केंद्र एक्सीलेंस सेंटर की स्थापना हुई। इसके साथ ही ग्राफीन के लिए India इनोवेशन सेंटर, इसके अलावा टाटा स्टील के सहयोग से भारत का पहला ग्राफीन सेंटर मेकर विलेज भी यहाँ पर खोला गया। ये तीन महत्वपूर्ण बातें याद रखिएगा। पेंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में स्थित टाइगर रिजर्व है। भारत का पहला डार्क स्काई पार्क यह बन गया है, यहाँ पर बनाया गया है। एशिया का पांचवां और भारत का पहला ये डार्क स्काई पार्क होगा। आइंस्टीन प्रोब कमल के आकार का प्रोब है। एक्सरे उत्सर्जन और ब्लैक होल के अध्ययन के लिए चीन का यह हालिया अभियान है। इसका नाम आइंस्टीन, जो ग्रेट साइंटिस्ट हैं फिजिक्स के, उनके नाम पे रखा गया है। डेनमार्क भारत में हरित ईंधन गठबंधन की शुरुआत हाल ही में किस देश ने, किस, किस, किस देश के साथ की गई? डेनमार्क के साथ। उग्राम डीआरडीओ के द्वारा जिसे लॉन्च किया गया है, क्या है? सशस्त्र बलों के लिए स्वदेशी असाल्ट राइफल है। क्या नाम है? उग्राम। दिव्यकृति सिंह, ये अभी हाल ही में चर्चा में रही, अर्जुन अवार्ड इनको मिला, जयपुर की राजस्थान से बिलोंग करती हैं। घुड़सवारी में अर्जुन अवार्ड पाने वाली ये पहली महिला बनी है। शीतल देवी दुनिया की पहली बिना हाथ वाली अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाज महिला हैं, इनको भी अर्जुन अवार्ड दिया गया था, तो चर्चा में आई थी। पैर से ये तीरंदाजी करती हैं। भारतीय सेना ने वर्ष 2024 को किस रूप में घोषित किया है? प्रौद्योगिकी अन्वेषण वर्ष के रूप में। मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक देश का या भारत का सबसे लंबा समुद्री पुल है, विश्व का दसवां सबसे बड़ा समुद्री पुल है, भारत का सबसे लंबा पुल भी है। सिक्स लेन 21.8 किलोमीटर लंबा यह पुल है, जिसकी समुद्र पर लंबाई 16.5 किलोमीटर है। M T Mumbai trans harbour link को अटल बिहारी वाजपेयी सेवरी न्हावा शेवा ब्रिज के रूप में भी जानते हैं। सेवरी दक्षिण मुंबई को यह चिरले नवी मुंबई से जोड़ता है, या यूँ कह सकते हैं कि दक्षिणी मुंबई को यह नवी मुंबई से जोड़ता है। पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस विषय क्या था इसका? विकसित भारत और लोक, भारत लोकतंत्र की मातृका। मुख्य अतिथि फ्रांसीसी राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रों थे। इसके साथ ही महत्वपूर्ण बात है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस ने भी गणतंत्र दिवस परेड में भाग लिया था। भारत जनवरी 2024 में हांगकांग को पछाड़कर दुनिया का चौथा सबसे बड़ा शेयर बाज़ार बन गया। पहले स्थान पर यूएसए है, दूसरे पे चीन है, तीसरे पे जापान है, चौथे स्थान पे कौन हो गया है? भारत अब हो गया है हांगकांग को पछाड़ करके। प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना एक करोड़ घरों पर सौर ऊर्जा प्रणाली स्थापित कर रूप टॉप के माध्यम से सौर क्षमता को बढ़ाने की योजना है प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना। कृत्रिम भारत भविष्य अग्रवाल का एआई स्टार्टअप है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में काम करने वाला स्टार्टअप है। यह भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्षेत्र का यूनिकॉर्न बन गया है। क्या नाम है? कृत्रिम। कानपुर में तत्कालीन स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के द्वारा जनवरी 2024 में ऐश सैटेलाइट सेंटर की आधारशिला रखी गई उत्तर प्रदेश के कानपुर में। पर्वतमाला परियोजना नितिन गडकरी द्वारा हाल ही में इस परियोजना को की घोषणा की गई। अगले पाँच वर्षों में इसके अंतर्गत 200 से अधिक रोपवे परियोजनाएँ लागू की जाएँगी देश में। भीष्म परियोजना, प्रोजेक्ट भीष्म जिसको कहते हैं, प्रोजेक्ट आरोग्य मैत्री का एक भाग है। इसके अंतर्गत अत्याधुनिक स्वदेशी मोबाइल अस्पताल, पोर्टेबल जो अस्पताल हैं, उनको उनको जगह जगह पे स्थापित किया जाएगा। आरोग्य मैत्री क्यूब जिसका नाम होगा। अनुवादनी ऐप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित ऐप है। केंद्र सरकार के द्वारा आठवीं अनुसूची की भाषाओं की अध्ययन सामग्री को डिजिटल बनाया जाएगा इस ऐप के माध्यम से। काबो वर्डे अफ्रीकी देश है, जिसको कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है। और किसको अभी हाल ही में मिस्र को भी घोषित किया गया है, याद रखिएगा। डॉक्टर नित्या आनंद निन्यानवे वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। भारत की पहली मौखिक गर्भ निरोधक गोली जिसका नाम सहेली हुआ करता था, उसके विकास करता थे डॉक्टर नित्या आनंद। संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार ने गणतंत्र दिवस परेड की झांकी भारत लोकतंत्र की जननी के नाम से निकाली थी। इसकी थीम थी भारत लोकतंत्र की जननी, जिसको गणतंत्र दिवस परेड की सर्वश्रेष्ठ झांकी का प्रथम पुरस्कार मिला। राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों की जो झांकियाँ थी उसमें उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार मिला है। ईरान, तीन उपग्रह ईरान ने लॉन्च किए इस वर्ष की शुरुआत में। नाम था महदा, कायहान वन और हतेफ वन। ये तीनों ईरान के उपग्रह थे।
जापान ने स्लिम लॉन्च करके चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग की और ऐसा करने वाला विश्व का पांचवा देश बन गया। स्लिम मतलब smart lander for investigating moon. ताल, Talabira thermal power project Sambalpur Orissa में यह थर्मल पावर प्रोजेक्ट है जिसका प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा लॉन्चिंग की गई। लद्दाख में Khelo India centre of excellence को हरी झंडी दी गई है। Khelo India centre of excellence यहाँ पर बनाया जाएगा। कहाँ? लद्दाख में। GROW, greening and restoration of wasteland and agro forestry report और पोर्टल नीति आयोग के द्वारा हाल ही में इसको लॉन्च किया गया। भारत के सभी जिलों में कृषि उपयुक्तता का आकलन इसके माध्यम से किया जाएगा। वर्ष 2030 तक 26 मिलियन हेक्टेयर बंजर भूमि या खराब भूमि की बहाली इसका उद्देश्य है। Swati, science for women और टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन पोर्टल, ये क्या है? ऑनलाइन पोर्टल है। भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय महिला दिवस 13 फरवरी 2024 को स्टेम क्षेत्र में महिलाओं की उपलब्धि के प्रदर्शन के लिए इसको जारी किया गया। स्टेम मतलब साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स और मेडिकल। सातवां हिंद महासागर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित हुआ? पर्थ, ऑस्ट्रेलिया में। पर्थ दरअसल पश्चिम ऑस्ट्रेलिया प्रांत की राजधानी भी है। थीम क्या थी इसकी? एक स्थिर और टिकाऊ हिंद महासागर की तरफ। डीसी एट, एट मतलब एट घंटे, एट आवर्स है, आठ घंटे। ये क्या है? नासा की उड़ान अनुसंधान प्रयोगशालाएँ हैं। इसका उद्देश्य एशिया में वायु प्रदूषण संबंधी डेटा एकत्र करना है। एक बार में यह आठ घंटे की उड़ान भरेगी, इसीलिए इसका नाम डीसी एट रखा गया है। फिलीपींस से इसका शुभारंभ किया गया। नासा का ये उड़ान प्रयोगशाला है, ध्यान रखिएगा। प्रधानमंत्री मोदी फरवरी 2024 में संयुक्त अरब अमीरात के दौरे पे गए। दुबई में इन्होंने उस दौरान सीबीएसई कार्यालय की घोषणा की। अबू धाबी में अहलान मोदी प्रवासी कार्यक्रम में सम्मिलित हुए। कहाँ? अबू धाबी में। दुबई में भारत मार्ट की आधारशिला रखी। अबू धाबी में यूएई के पहले हिंदू मंदिर बैप्स स्वामीनारायण मंदिर का उद्घाटन किया। इतना काम ये करके आए वहाँ से। राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कारों के नाम पुरस्कार राशि में बदलाव हुआ है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो अवार्ड होता था मुख्य भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता कहलाएगा। इसी तरीके से अभिनेत्री वाला मुख्य भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री अब कहा जाएगा। दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो होता था, उसकी राशि रुपए दस लाख से बढ़ा करके पंद्रह लाख कर दी गई है। हाल ही में मिथुन चक्रवर्ती पहले प्राप्तकर्ता बनेंगे पंद्रह लाख रुपए के।
पीएम सूर्य घर मुफ़्त बिजली परियोजना प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा फरवरी 2024 में यह योजना लॉन्च की गई थी। एक घोषणा की गई थी, एक करोड़ घरों को हर माह 300 यूनिट तक मुफ़्त बिजली देने का लक्ष्य इसके अंतर्गत रखा गया है। बजट 2024-25 जो अंतरिम बजट था, उसमें इसके लिए पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया था। केंद्र सरकार डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के तहत 40 प्रतिशत सब्सिडी इसके अंतर्गत प्रोवाइड करवाएगी। क्विनलिंग स्टेशन अंटार्कटिका में चीन का शोध स्टेशन है जो चर्चा का विषय था। हंड्रेड क्यूब आईआईटी भुवनेश्वर का स्टार्टअप पहल है, क्या नाम है हंड्रेड क्यूब, इसका लक्ष्य है 2036 तक 100 करोड़ रुपए के मूल्य वाले 100 स्टार्टअप बनाना। सार्वजनिक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम विधेयक 2024 15 फरवरी 2024 को राष्ट्रपति की की अनुमति इसको मिल गई। पाँच प्राधिकरणों को शामिल किया गया इसके अंतर्गत। नकल रोकने के लिए और पेपर आउट की जो प्रक्रिया है उस पेपर आउट माफियाओं पर नकेल कसने के लिए यह लागू किया गया। यूपीएससी, एसएससी, आरआरबी, आईबीपीएस और एनटीए पाँच प्राधिकरण इसमें शामिल हैं, परीक्षा कराने वाली एजेंसियाँ शामिल हैं। केंद्र सरकार चाहे तो अधिसूचना के द्वारा नए प्राधिकरण जोड़ सकती है। यह कब से लागू हुआ? 21 जून 2024 से यह लागू हुआ है। धारा 9, इसकी धारा जो अधिनियम है इसका धारा 9 जो है संज्ञेय, गैर जमानती और अशमनीय अपराध घोषित करता है। पंद्रह प्रकार की गतिविधियों को, पंद्रह प्रकार की गतिविधियाँ इसमें शामिल हैं। तीन से पाँच वर्ष तक की जेल और दस लाख रुपए तक का जुर्माना। कोचिंग संस्थान अगर सम्मिलित होते हैं, यह कार्य करते हैं तो एक करोड़ रुपए तक का जुर्माना। वही संगठित अपराध पर पाँच से दस वर्ष की कैद और रुपए एक करोड़ का जुर्माना का प्रावधान इसमें किया गया है। संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में विश्व गवर्नमेंट शिखर सम्मेलन 2024 आयोजित हुआ। प्रधानमंत्री मोदी यूएई यात्रा के दौरान भी इसमें भी शामिल हुए थे। इस दौरान आई रास्ते, जो कि सड़क मंत्रालय भारत सरकार का प्रोजेक्ट है, इसको एआई संचालित सरकारी सेवा श्रेणी में प्रतिष्ठित गवटेक पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया। उत्तराखंड समान नागरिक संहिता विधेयक पारित हुआ। कहां पर? उत्तराखंड गोवा के बाद दूसरा राज्य बन जाएगा जहाँ पर समान नागरिक संहिता लागू होगी और पहला राज्य है जहाँ पर समान नागरिक संहिता के लिए विधेयक लाया गया लागू करने के लिए। ओलेग कोनोनेंको रूसी अंतरिक्ष यात्री हैं। हम वतन गेनेडी पडलका को पीछे छोड़ दिया इन्होंने। अंतरिक्ष में सबसे अधिक समय बिताने का विश्व रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया। इसके साथ ही इसके बाद ये अंतरिक्ष में एक हज़ार दिन बिताने वाले पहले व्यक्ति भी बन गए। रितु बाहरी उत्तराखंड हाईकोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनी है। क्या नाम है? रितु बाहरी। चुनावी बांड योजना वर्ष 2018 में ये योजना शुरू हुई थी। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अनुच्छेद 19 वन क के उल्लंघन के आधार पर असंवैधानिक इसको घोषित कर दिया गया चुनावी बांड योजना को। पाँच जजों की संवैधानिक पीठ का यह फैसला आया था, जिसकी अध्यक्षता तत्कालीन सीजेआई।
माननीय चंद्रचूड़ साहब कर रहे थे। सोलहवें वित्त आयोग का गठन हाल ही में हुआ है। अध्यक्ष इसके अरविंद पनगड़िया बने हैं, सचिव ऋत्विक रंजन पांडे बने हैं, पूर्णकालिक सदस्य तीन लोग हैं, अजय नारायण झा जो कि पंद्रहवें वित्त आयोग के भी सदस्य रहे हैं, एनी जॉर्ज मैथ्यू और राजा अध्यक्ष निरंजन, वहीं अंशकालिक सदस्य सौम्य कांति घोष बने हैं। इसका गठन 31 दिसंबर 2023 को किया गया। रिपोर्ट यह 31 अक्टूबर 2025 को प्रस्तुत करेगा। इसकी जो संस्तुतियाँ हैं वो 1 अप्रैल 2026 से 2031 तक लागू होंगी। पहली बैठक इसकी 16 फरवरी 2024 को नई दिल्ली में आयोजित हुई। केसनी ह्यूजेंस मिशन, तो केसनी से आपको पता चली गया होगा ये शनि व उसके उपग्रहों के अध्ययन के लिए भेजा गया मिशन है। किसका किसका मिशन है? ईएसए यूरोपीय स्पेस एजेंसी, इटली की जो स्पेस एजेंसी एएसआई है और यूएसए की स्पेस एजेंसी नासा, इन तीनों का संयुक्त मिशन है। काजी नेमू एक प्रकार का नींबू है, असम का राज्य फल इसको घोषित किया गया है। पेस नासा द्वारा महासागरों और वायुमंडल के सर्वेक्षण के लिए लॉन्च उपग्रह है जिसका नाम पेस है। क्या नाम है? ना, आ, किसके द्वारा? नासा के द्वारा। हैदराबाद भारत के पहले डिजिटल राष्ट्रीय पुरालेख संग्रहालय का उद्घाटन सालार जंग संग्रहालय में परिसर में किया गया। नवाब सलाम तेल लेबनान के आ, ये व्यक्ति हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अध्यक्ष ये बने हैं, आईसीजे के, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अध्यक्ष बनाए गए हैं नवाब सलाम। कहाँ के रहने वाले हैं? लेबनान के। ड्रीम ऑफ डेजर्ट मध्य पूर्व में सऊदी अरब की निर्माणाधीन ट्रेन सेवा है ड्रीम ऑफ डेजर्ट, जो सीमांत जो सीमांत देश हैं वहाँ पर उनके बॉर्डर्स तक जाने आने जाने में काफी सुविधाजनक होंगे, इसलिए काफी चर्चा में है ड्रीम ऑफ डेजर्ट। दंड पट्टा जिसको गोटलैंड तलवार भी कहते हैं, महाराष्ट्र सरकार का राज हथियार अभी हाल ही में इसको घोषित किया गया है। गिद्ध global initiative on digital health किसकी पहल है? डब्ल्यू एच ओ की पहल है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की पहल है डिजिटल हेल्थ के क्षेत्र में काम करने के लिए। अरुणाचल प्रदेश जल जीवन मिशन जिसको 15 अगस्त 2019 को भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया था, इसके तहत हर घर जल की 100% कवरेज हासिल करने वाला पहला नॉर्थ ईस्ट स्टेट हो गया है, उत्तर पूर्वी राज्य हो गया है। सुनील मित्तल एयरटेल के मालिक हैं। किंग चार्ल्स तृतीय जो वर्तमान ब्रिटेन के राजा हैं, इनके द्वारा नाइटहुड की उपाधि पाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं सुनील मित्तल। अगालेगा द्वीप मॉरिशस में स्थित द्वीप है। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा इस द्वीप पर विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया। अगालेगा द्वीप। बेल्जियम इकोसाइड पारिस्थितिकी संहार को राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय अपराध घोषित करने वाला पहला यूरोपीय देश कौन बन गया है? बेल्जियम।
न्यायमूर्ति Ajay Manikrao Khanwilkar, A M Khanwilkar supreme court के पूर्व न्यायाधीश रहे हैं। भारत के तीसरे लोकपाल बन गए हैं। पहले कौन थे? पिनाकी चंद घोष थे 2019 में बने थे। उसके बाद प्रदीप मोहंती कार्यवाहक लोकपाल बने थे। तीसरे कौन बन गए हैं? ए एम खानविलकर साहब। गगनयान मिशन प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा चार पायलटों के नाम अभी इस आ, मिशन के लिए घोषित किए गए हैं। प्रशांत बालकृष्ण अय्यर, अजीत कृष्णन, अंगद प्रताप और शुभांशु शुक्ला के। जंतर मंतर उज्जैन मध्य प्रदेश के जंतर मंतर में दुनिया की पहली वैदिक घड़ी स्थापित की गई है। सुदर्शन पुल भारत का सबसे लंबा केबल आधारित पुल है। ओखा को द्वारका गुजरात से जोड़ता है, ढाई किलोमीटर लंबा पुल है। प्रधानमंत्री मोदी ने इसका उद्घाटन किया। सुदर्शन पुल। ओडीसीएस इंट्यूटिव मशीन्स <clears throat> जो ह्यूस्टन की कंपनी है, यूएसए की एक निजी कंपनी है, इसके द्वारा निर्मित उपग्रह है। चंद्रमा की सतह जो दक्षिणी ध्रुव है उस पर उतरने वाला पहला निजी क्षेत्र निर्मित अंतरिक्ष यान बन गया है। 1972 के बाद यूएसए की पहली चंद्र लैंडिंग भी ये रही है। ओडीसीएस नाम याद रखिएगा। IBCA international big cat alliance की स्थापना को हाल ही में मंजूरी दी गई। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में भारत में होगा। वर्ष 2023-24 से 2027-28 के लिए इसके लिए 150 करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान किया गया है। Yars ICBM inter continental ballistic missile है। रूस के द्वारा हाल ही में अपनी इस मिसाइल का परीक्षण किया गया। स्वीडन 7 मार्च 2024 को नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश बन गया। क्या नाम है? स्वीडन। ये नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश बना है। इसके पहले फिनलैंड इकतीसवां सदस्य देश बना था नाटो का। झारखंड भारत की पहली विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना प्रारंभ की गई है ताकि विधवाओं का विवाह हो सके, उनसे विवाह किया जा सके। दो लाख रुपए तक की सहायता इसके अंतर्गत दी जाएगी। ट्रांसनिस्ट्रिया माल्डोवा का रूस समर्थक स्वायत्त क्षेत्र है। फ्रांस और मालदेवा रक्षा सहयोग समझौता हाल ही में इस क्षेत्र के लिए किया गया है। ट्रांसनिस्ट्रिया। कलपक्कम तमिलनाडु में स्थित स्थान है जहाँ पर परमाणु सुविधा भारत की स्थित है। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा भारत के पहले स्वदेशी प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर की शुरुआत कलपक्कम तमिलनाडु में की गई है। हिसार, हरियाणा के हिसार में स्टेनलेस स्टील क्षेत्र में भारत के पहले ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र का उद्घाटन किया गया। कहाँ? हरियाणा के हिसार में। मिशन दिव्यास्त्र अग्नि फाइव मिसाइल का M I R V multiple independently targetable re entry vehicle इसका फुल फॉर्म है, जिसका डीआरडीओ के द्वारा स्वदेशी तकनीक, स्वदेशी रूप से विकसित तकनीक है यह। यह क्या करेगी? एक ही बार में कई कई बार कई मिसाइल्स छोड़ सकती है। ऐसी क्षमता भारत ने हासिल कर ली है और यह स्वदेशी क्षमता है। हाल ही में इसी का सफल उड़ान परीक्षण किया गया, तो मिशन दिव्यास्त्र इसी को कहा गया। 11 मार्च 2026 को व्हीलर 2024 यहाँ पर कर दीजिएगा।
11 मार्च 2024 को व्हीलर द्वीप उड़ीसा में जो स्थित है, जिसको अब डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप भी कहते हैं, वहाँ से इसका सफल परीक्षण किया गया। सक्षम ऐप भारतीय चुनाव आयोग ईसीआई द्वारा पचासी वर्ष से अधिक के व्यक्ति और 40 प्रतिशत बेंचमार्क दिव्यांगता वाले व्यक्तियों के लिए इसको लॉन्च किया गया। इसके बाद लोकसभा चुनाव के लिए घर से मतदान अभियान भी इन्हीं व्यक्तियों के लिए चुनाव आयोग के द्वारा चलाया गया। अफानसी निकितिन सीमाउंट हिंद महासागर स्थित खनिज समृद्ध क्षेत्र है। अफानसी निकितिन सी माउंट इसको कहा जाता है। भारत ने हाल ही में आवेदन किया है अंतरराष्ट्रीय सीबेड अथॉरिटी में यहाँ पर अन्वेषण के लिए। पाली राजस्थान में स्थित है, दुनिया के पहले ओम आकार के मंदिर, ओम आकार मंदिर जो कि शिव को समर्पित है, उसका उद्घाटन किया गया। नागर शैली में इसका निर्माण किया गया है। स्टार्ट 2024 इसरो का विज्ञान और प्रौद्योगिकी जागरूकता प्रशिक्षण कार्यक्रम है। क्या नाम है? स्टार्ट 2024 इसरो का कार्यक्रम है। क्रिस ब्राउन ब्रिटेन के नागरिक हैं। दक्षिण प्रशांत महासागर स्थित पृथ्वी के सबसे दूरस्थ बिंदु निमो तक पहुँचने वाले दुनिया के पहले व्यक्ति बन गए हैं क्रिस ब्राउन। स्टारगेट प्रस्तावित आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुपर कंप्यूटर है। माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई के मध्य हाल ही में इस सुपर कंप्यूटर को स्थापित विकास करने के लिए समझौता हुआ है माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई के मध्य। और बड़ा समझौता है क्योंकि 100 बिलियन डॉलर की परियोजना है ये। रोमानिया दुनिया का सबसे शक्तिशाली लेजर यहाँ पर विकसित किया गया है चिरंड पल्स एम्पलीफिकेशन तकनीक का प्रयोग करके। जुडिथ सुमिनवा तुलका गांगो गणराज्य की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। K star Korea super conducting tokamak advance research दक्षिण कोरिया का कृत्रिम सूर्य है, परमाणु संलयन रिएक्टर है। के स्टार योनागुनी द्वीप जापान का द्वीप है, भयंकर भूकंप और सुनामी के कारण चर्चा में रहा। जिम्बाब्वे अल्नीनो के कारण सूखा यहाँ पर आया, जिस वजह से इस देश ने राष्ट्रीय आपदा घोषित किया। Igla S portable air defence system है, रूस का है। एक व्यक्ति इसको संचालित कर सकता है, रूस ने भारतीय सेना को इसको सौंपा। RBI at the rate ninety R Reserve Bank of India के 90 वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर मुंबई में एक कार्यक्रम रखा गया जिसका नाम RBI at the rate ninety था। प्रधानमंत्री ने इसको संबोधित किया। पश्मीना मार्च 7 अप्रैल 2024 को विभिन्न मांगों को लेकर के सोनम वांगचुक के नेतृत्व में प्रस्तावित बॉर्डर मार्च था जो चर्चा में रहा। कहाँ पे? लद्दाख में। नेक्स्ट कार 19 बहुत महत्वपूर्ण है ये। आईआईटी बॉम्बे में विकसित भारत की पहली स्वदेशी cell therapy, CAR cell therapy है, कैंसर के उपचार के लिए जो लॉन्च हुई है। यह भारत की पहली जीन थेरेपी है जिसको राष्ट्रपति ने लॉन्च किया है। ए शोमेकर जर्मन महिला है, जैव विविधता पर कन्वेंशन सीबीडी की पहली जर्मन सचिव बनी है। विदेशी मुद्रा भंडार 29 मार्च 2024 को भारत का विदेशी मुद्रा भंडार सर्वकालिक उच्च स्तर पर पहुँच गया।
किस स्तर पर? 645.6 बिलियन डॉलर, वर्तमान में 680 के आसपास है, ठीक है, और ज्यादा हो गया है। टी सैट वन ए भारत का पहला पूर्णतः निजी क्षेत्र निर्मित, इस, इसका निर्माण टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड द्वारा किया गया है। तो नि, पहला निजी क्षेत्र, पूर्णतः निजी क्षेत्र निर्मित सैन्य ग्रेड भूस्थानिक उपग्रह है, जिसको Kennedy space centre Florida America से फाल्कन नाइन रॉकेट से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। T sat one A. Pin code M H seventeen eighteen भारतीय डाक विभाग के द्वारा अंटार्कटिका में डाकघर की दूसरी शाखा आरंभ की गई, जिसका नाम यह है। जिग जिम्बाब्वे द्वारा आरंभ नई स्वर्ण समर्थित मुद्रा है। सिएरा लियोन जाम्बी ड्रग संकट से निपटने के लिए राष्ट्रीय आपातकाल यहाँ पर घोषित किया गया। जाम्बी ड्रग संकट कुश नामक मानव हड्डियों से बने ड्रग के सेवन से वहाँ पर जो मद, मदद मदद लोग हो गए, उसके लिए राष्ट्रीय आपातकाल इसको घोषित किया गया। कहाँ? सिएरा लियोन में। Gopi Thotakura Blue Origin Jeff Bezos की कंपनी है, उसके N S twenty five mission के छह सदस्यीय दल में शामिल ये भारतीय हैं। क्या नाम है? गोपी थोटाकुरा। राकेश शर्मा के बाद अंतरिक्ष में जाने वाले दूसरे भारतीय बन जाएँगे या बन गए। इसके अलावा पहले भारतीय अंतरिक्ष पर्यटक भी ये बन गए, ठीक है। तो दूसरे अंतरिक्ष यात्री, पहले अंतरिक्ष पर्यटक भारतीय बने हैं। लिंडी कैमरून भारत में ब्रिटेन की पहली महिला उच्चायुक्त बनी है Lindy Cameron. Main five Nigeria द्वारा लॉन्च विश्व की पहली मेनिंजाइटिस, जो सभी प्रकार के मेनिंजाइटिस है उसके लिए यूनिवर्सल मेनिंजाइटिस है, उसके लिए वैक्सीन है। क्या नाम है? मेन फाइव, नाइजीरिया ने लॉन्च किया है। स्पेस ध्वनिक विशेषता व मूल्यांकन के लिए सबमर्शियल मंच डीआरडीओ के द्वारा इडुक्की केरल में सैन्य उन्नतिकरण सहायता के लिए लॉन्च किया गया है स्पेस को। IIA Indian Institute of Astrophysics 1971 में बंगलुरु में इसकी स्थापना की गई थी, जिसको भारतीय तारा भौतिक संस्थान भी कहते हैं। अयोध्या में श्री रामलला का सूर्य तिलक इसी ने किया था, जो चर्चा में रहा था। प्रोबा थ्री यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी का सौर अध्ययन मिशन है, जिसका नाम प्रोबा थ्री है। इसरो के द्वारा पीएसएलवी एक्सल से यह लॉन्च होगा, ठीक है, पीएसएलवी एक्सल से लॉन्च होगा। है ये यूरोपीय स्पेस एजेंसी का मिशन। चूँकि एरियन फाइव रॉकेट ये सेवानिवृत्त हो चुके हैं, तो यूरोप में वर्तमान में लॉन्च प्रदाता का अभाव है, इसलिए इसरो इसको लॉन्च करेगा प्रोबा थ्री। ओरान या मार्स, M A R double S A I तकनीक से लैस उन्नत स्टील्थ विमान है। इजराइल और अमेरिका द्वारा इसका विकास किया गया है। हश मनी केस किससे संबंधित है? पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति अभी फिर से बन गए डोनाल्ड ट्रंप द्वारा गुप्त धन प्रेषण से जुड़ा मुकदमा था, जिसको हश मनी केस के नाम से जाना जा रहा था। मोहम्मद सलेम वर्ष 2024 World Press Photo of the year award इनको दिया गया। फिलिस्तीनी महिला जो गोद में अपने बच्चे को लेकर भाग रही थी, उसकी फ़ोटो इन्होंने खींची थी, जो काफ़ी फ़ेमस हो गई थी, काफ़ी वायरल हो गई थी। पनांद्रो क्षेत्र कच्छ गुजरात में स्थित क्षेत्र है। लिग्नाइट खदान में विशालकाय सर्प वासुकी इंडिकस के जीवाश्म इस क्षेत्र से मिले हैं, चर्चा में आया है। दिगंतारा मुख्यालय बंगलुरु कर्नाटक में यह केंद्र खोला गया है। इसरो अध्यक्ष एस सोमनाथ के द्वारा अंतरिक्ष निगरानी के लिए उन्नत सुविधाओं वाले केंद्र का उद्घाटन किया गया। कहाँ पे? बेंगलुरु कर्नाटक में। इसका नाम दिगंतारा केंद्र है। भारत का इलेक्ट्रॉनिक निर्यात राज्यवार जो सूची आई है, सबसे ज़्यादा तमिलनाडु, उसके बाद कमिल कर्नाटक, उसके बाद महाराष्ट्र। वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए इलेक्ट्रॉनिक निर्यात सबसे ज़्यादा इन राज्यों से हुए। सिंदेसर खुर्द खदान राजस्थान के उदयपुर में स्थित जिंक की खदान है। दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी चांदी की खदान बन गई। दीर्घायु भारत पहल longevity India initiative IISc Bengaluru के द्वारा बढ़ती उम्र पर शोध के लिए इस पहल को आरंभ किया गया है। Dragon fly rotorcraft mission NASA के द्वारा शनि के उपग्रह टाइटन के अध्ययन के लिए वर्ष 2028 में प्रस्तावित यह मिशन है, dragon fly rotorcraft mission. Shenzhou 18 चीन द्वारा सफल परीक्षण हाल ही में किया गया है इसका। यह तीन सदस्यीय चालक दल को तियांगोंग अंतरिक्ष स्टेशन, जो कि चीन का अंतरिक्ष स्टेशन है, उसमें इसको लाया ले जाया गया था, ठीक है। ACS three advanced composite solar cell system ACS three अंतरिक्ष मिशन के लिए सौर ऊर्जा संचालित रॉकेट प्रणाली है। नासा के द्वारा इस प्रणाली को हाल ही में लॉन्च किया गया एसीएस थ्री। विझिंगम पोर्ट या विझिंगम बंदरगाह केरल में स्थित बंदरगाह है। देश का पहला पूर्ण विकसित गहरे पानी का ट्रांसशिपमेंट बंदरगाह बन गया है। अडानी ग्रुप ने इसका निर्माण किया है। प्रबोवो सुबियांतो इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं। कौन? प्रबोवो सुबियांतो। अभेद या ABHED advanced ballistics for high energy defeat DRDO ने आईआईटी दिल्ली के सहयोग से इसका निर्माण किया है। यह भारत की सबसे हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट है। नई दिल्ली सीएसआईआर मुख्यालय में भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी स्थापित हुई है। चांग ई सिक्स चीन का हालिया चंद्र मिशन है।
Long March five Y eight rocket से इसको लॉन्च किया गया। वेनचांग स्पेस लॉन्च साइट जो कि दक्षिण हेनान प्रांत चीन में है, वहाँ से इसको लॉन्च किया गया। पहली बार चंद्रमा के दूरस्थ हिस्से का अन्वेषण कर, करना और वहाँ से सैंपल वापस लाना इसका लक्ष्य है। इसमें आर्बिटर, लैंडर, एसेंडर और री एंट्री मॉड्यूल शामिल हैं। महाराष्ट्र के एक बात और ध्यान रखिएगा कि इसमें पाकिस्तानी एक उपग्रह छोटा सा था, वो भी शामिल था, इसलिए ये भी चर्चा में था कि चाइना को भी, चाइना ने पाकिस्तान को भी अपने साथ लिया भारत के मुकाबले, भारत के तरफ़ से उसका सपोर्ट करने के लिए, भारत के प्रतिरोध में सपोर्ट करने के लिए। महाराष्ट्र के पुणे में भारतीय सेना के द्वारा भारत का पहला संविधान पार्क खोला जा रहा है। कहाँ पे? पुणे में। हंगोर या हैंगर भारत की कलावरी श्रेणी की पनडुब्बी के समकक्ष पाकिस्तान के द्वारा बनाई गई या पाकिस्तान में लॉन्च की गई पनडुब्बी है। हैंगोर या हैंगर इसका नाम है। चीन की सहायता से पाकिस्तान ने इसको बनाया है। फ्लर्ट नया कोविड 19 वेरिएंट है। अमेरिका में यह फैला था बीच में, इसलिए चर्चा में आया था। प्रोजेक्ट ईशान क्या है? भारत सरकार के द्वारा अपने चार हवाई क्षेत्र मुंबई, कोलकाता, दिल्ली और चेन्नई को एकीकृत करने के लिए, यूनिफाई करने के लिए प्रोजेक्ट ईशान लॉन्च किया गया। करीना कपूर खान को भारत के साथ यूनिसेफ के साथ 75 वर्ष की साझेदारी के अवसर पर यूनिसेफ India ने राष्ट्रीय राजदूत बनाया है करीना कपूर खान को। न्यूयॉर्क यूएनओ हेडक्वार्टर जहाँ पर स्थित है, तो न्यूयॉर्क स्थित यूएनओ हेडक्वार्टर में भारत के नेतृत्व में डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर डीपीआई पर संयुक्त राष्ट्र के पहले इंटरनेशनल समिट का आयोजन किया गया, कहाँ? न्यूयॉर्क में। विक्टोरिया शी यूक्रेन की आधिकारिक प्रवक्ता हैं। दुनिया की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस राजनयिक बन गई, प्रवक्ता बनने वाली किसी देश की। विक्टोरिया शी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रवक्ता हैं। गोल्डीन लिंकोपिंग विश्वविद्यालय स्वीडन के वैज्ञानिकों के द्वारा एक परमाणु जैसी मोटी सोने से बनी स्वतंत्र शीट का निर्माण किया गया। पहली बार है जब किसी धातु को 2D sheet में तब्दील किया गया है। यह इसकी जो करेक्टरिस्टिक्स है, जो इसके कार्य हैं, ग्राफीन की भांति हैं और ज्यादा उन्नत तरीके से काम ये कर सकता है। यूरोपीय संघ, यूरोपियन यूनियन औपचारिक रूप से महिला हिंसा से निपटने के लिए पहला कानून अपनाया। किसने? यूरोपीय संघ ने। आइसलैंड में स्थित मैमथ प्लांट हाल ही में चर्चा में रहा। हवा से कार्बन डाइऑक्साइड निकालने का दुनिया का सबसे बड़ा यह प्लांट है, सबसे बड़ा संयंत्र है। हवा से कार्बन डाइऑक्साइड निकालने वाला कहाँ का है? आइसलैंड का। 25 मई को पेरिस ओलंपिक में पहले अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच का आयोजन हुआ था 25 मई 1924 में। इसी के सौवीं वर्षगांठ के अवसर पर यूएनजीए के द्वारा 25 मई को विश्व फुटबॉल दिवस घोषित किया गया है और वर्ष 2024 पहला वर्ष है जब विश्व फुटबॉल दिवस मनाया गया 25 मई को।
उत्तराखंड राज्य सरकार के द्वारा जंगल की आग की घटना को रोकने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया? पिरुल लाओ पैसे पाओ, उत्तराखंड सरकार की योजना। एजेंडा दो किससे संबंधित है? अफ्रीकी संघ से संबंधित है। अफ्रीकी संघ द्वारा एक एकीकृत समृद्ध और शांतिपूर्ण अफ्रीका के लिए एजेंडा दो को अपनाया गया है। साहुल हाल ही में इसकी खोज की गई। एक सुपर कॉन्टिनेंट है, महामहाद्वीप है, हिमयुग का महाद्वीप, महामहाद्वीप है। लगभग सत्तर हज़ार वर्ष पूर्व एशिया से ऑस्ट्रेलिया तक मानव के आने जाने की सुविधा यह प्रोवाइड करता था। ऑस्ट्रेलिया को पपुआ न्यूगिनी से यह जोड़ता था। इसकी खोज हाल ही में शोधकर्ताओं ने की है। टो लैम वियतनाम के नए राष्ट्रपति बने हैं। वेनेजुएला विश्व का पहला देश बन गया है जिसके सभी ग्लेशियर पिघल गए। रॉबर्ट फिको स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री हैं जिन्हें रूसी समर्थक होने के कारण गोली मार दी गई। रॉबर्ट फिको, स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री। भूटान विश्व एक्वेटिक्स संघ के द्वारा भूटान में विश्व का सबसे ऊँचा 2400 मीटर का प्रतिस्पर्धी स्विमिंग पूल लॉन्च किया गया। ऑपरेशन मर्यादा उत्तराखंड पुलिस के द्वारा केदारनाथ यात्रा के शांतिपूर्ण संचालन के लिए ऑपरेशन मर्यादा लॉन्च किया गया, की शुरुआत की गई या आयोजित की गया। नई दिल्ली में स्नाइडर इलेक्ट्रिक जो कंपनी है, इसके द्वारा भारत का सबसे बड़ा अपशिष्ट जल उपचार संयंत्र स्थापित किया गया। कहाँ? नई दिल्ली में। ड्रीम्स असम सरकार के द्वारा यूनिसेफ के सहयोग से लॉन्च आपदा रिपोर्टिंग व सूचना प्रबंधन प्रणाली है। असम सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है यूनिसेफ के सहयोग से ड्रीम्स। दूषित रक्तकांड कंटामिनेटेड ब्लड स्कैंडल कहाँ से संबंधित है? तो ये ब्रिटेन, यूनाइटेड किंगडम से संबंधित है। 1970-80 के दशक में खून घोटाला हुआ था, हीमोफोलिया फीलिया रोग फैला था, तो उसमें रक्त आदि का बहुत घोटाला हुआ था, उसी की जाँच रिपोर्ट आने वाली थी, इसलिए चर्चा में था दूषित रक्तकांड। इब्राहिम रईसी ईरान के दिवंगत राष्ट्रपति हैं, इनकी मृत्यु हो गई। क्यों मृत्यु हुई? अजरबैजान के ऊपर हेलीकॉप्टर इनका दुर्घटनाग्रस्त हो गया। हेलीकॉप्टर का नाम क्या था? बेल 212। 24 मई यूएनजीए के द्वारा अंतरराष्ट्रीय मारखोर दिवस के रूप में घोषित किया गया। इसका प्रस्ताव पाकिस्तान लाया था। पाकिस्तान का राष्ट्रीय पशु भी है मारखोर, एक जंगली बकरी है यह। कर्नाटक सरकारी कॉन्ट्रैक्ट नौकरियों में, जॉब्स में महिलाओं के लिए, लेडीज के लिए 33 परसेंट रिजर्वेशन अनिवार्य मैंडेटरी कर दिया कर्नाटक सरकार ने। तिरुवनंतपुरम हवाई अड्डा ज़ीरो वेस्ट टू लैंडफिल का दर्जा पाने वाला पहला भारतीय हवाई अड्डा बन गया है। कौन? तिरुवनंतपुरम हवाई अड्डा। इसने लैंडफिल से निन्यानवे दशमलव पांच परसेंट, लगभग सौ परसेंट अपशिष्ट डाइवर्जन हासिल कर लिया है।
ज्योति अत्रे एवरेस्ट पर चढ़ने वाली सबसे उम्रदराज महिला बन गई हैं। भोपाल, मध्य प्रदेश की रहने वाली हैं, तिरपन वर्ष की हैं ये। कलकत्ता हाई कोर्ट पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा वर्ष 2010 के बाद जारी सभी ओबीसी प्रमाण पत्र रद्द कर दिए, जिस कारण काफ़ी विवाद हुआ। मुनीब अमन भट्ट भारतीय तकनीकी विशेषज्ञ हैं कश्मीर के। नासा के हॉल ऑफ़ फेम में ये शामिल हुए हैं। मुनीब अमन भट्ट भारतीय तकनीकी विशेषज्ञ हैं, कश्मीर के रहने वाले हैं। नोट पेन क्या है? विश्व का पहला 100 प्रतिशत बायोडिग्रेडेबल पेन है। सौरभ मेहता के द्वारा दिल्ली में इसको लॉन्च किया गया। ड्रोन दीवार, ड्रोन वॉल क्या है? छह नाटो सीमावर्ती देशों ने रूस के विरुद्ध हाल ही में ड्रोन वॉल बनाने की योजना बनाई। ये छह नाटो देश कौन कौन से हैं? Finland, Norway, Poland, Estonia, Latvia और लिथुआनिया। प्री फायर जलवायु परिवर्तन की निगरानी व उसे कम करने के लिए नासा का उपग्रह मिशन है, जिसका नाम है pre fire. Pravah portal, Reserve Bank of India, governor Shaktikanta Das के द्वारा हाल ही में प्रवाह पोर्टल लॉन्च किया गया। नियामक आवेदन सत्यापन और प्राधिकरण मंच है एक प्रकार का यह प्रवाह पोर्टल। ओपीओएफ कार्यक्रम, वन पर्सन वन फ़ाइल कार्यक्रम चीन का डिजिटल पहचान कार्यक्रम है जो चर्चा में रहा। रुद्रम सेकंड डीआरडीओ के द्वारा विकसित हवा से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है रुद्रम सेकंड। भारत द्वारा बनाया गया पहला एंटी रेडिएशन हथियार भी है ये। इसका निर्माण डीआरडीओ ने इंडियन एयरफोर्स और एचएएल के साथ मिलकर किया है। रुद्रम वन सुपरसोनिक मिसाइल था, रुद्रम दो हार ये हाइपरसोनिक मिसाइल है। तेलंगाना तंबाकू उत्पादों की बिक्री, उत्पादन और विपणन पर हाल ही में प्रतिबंध लगाया। किस सरकार ने? तेलंगाना सरकार ने। कैंपी फ्लैगेई इटली स्थित सक्रिय ज्वालामुखी है, शक्तिशाली भूकंप के कारण चर्चा में रहा। इटली में स्थित सक्रिय ज्वालामुखी है Campi Flegrei. Zero debris charter, शून्य मलबा चार्टर नवंबर 2023 में जो कि शुरू हुआ था। यूरोपियन यूनियन अंतरिक्ष परिषद का यह चार्टर है। 12 देशों ने इस पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। इसका लक्ष्य 2030 तक अंतरिक्ष मलबा को खत्म करना है। 2030 तक ध्यान रखिएगा। माउंट मुगालो पापुआ न्यूगिनी में स्थित यह पर्वत है। हाल ही में भूस्खलन के कारण 2000 से ज़्यादा लोग इसके नीचे दब गए। अठारहवां लोकसभा चुनाव परिणाम, इस बार अठारहवां लोकसभा चुनाव जो हुआ, प्रोटम स्पीकर इसके भर्तृहरि महताब रहे, उड़ीसा से ये सांसद हैं। प्रोटम स्पीकर सभी सदस्यों को शपथ दिलाने के लिए होता है जब तक अगला अध्यक्ष न चुन लिया जाए। पाँच में से 542 के परिणाम ही आए क्योंकि एक सदस्य निर्विरोध निर्वाचित हुआ था संसद सदस्य कौन? सूरत से मुकेश दलाल, जो बीजेपी कैंडिडेट थे। एनडीए गठबंधन को बहुमत इसमें हासिल हुआ, इस चुनाव में दो सौ बानवे सीटें हासिल हुई। इंडिया गठबंधन को मात्र दो सीटें मिली। सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी रही 240 सीट के साथ, फिर उसके बाद कांग्रेस निन्यानवे सीटों के साथ, उसके बाद सपा तीन सौ सैंतीस सीटों के साथ।
एनडीए में बीजेपी को 240, टीडीपी को 16, जेडीयू को 12 सीटें। India में कांग्रेस को निन्यानवे, सपा को सैंतीस और तृणमूल कांग्रेस को उनतीस सीटें प्राप्त हुई। प्रधानमंत्री मोदी ने लगातार तीसरी बार बहुमत पा करके पंडित जवाहरलाल नेहरू के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली। बीजेपी के शंकर लालवाणी इंदौर सीट से रिकॉर्ड मतों से जीते ग्यारह दशमलव सात पाँच लाख मतों से या ग्यारह लाख पचहत्तर हजार मतों से जीतकर सबसे बड़ी जीत उन्होंने लोकसभा चुनाव में दर्ज की। इस बार पिछली बार के मुकाबले कम महिलाएँ चुनी गई हैं। पिछली बार अर्थात सत्रहवीं लोकसभा में अठहत्तर महिलाएँ थीं, चौदह प्रतिशत ये होता है पूरा संसद सदस्यों का। वहीं इस बार चौहत्तर महिलाएँ हैं, चौदह प्रतिशत से थोड़ा कम, तेरह दशमलव छह परसेंट ही। सर्वाधिक जो महिलाएँ हैं बंगाल से हैं, तृणमूल कांग्रेस से आती हैं। अठारहवीं लोकसभा के साथ चार विधानसभा चुनाव भी संपन्न हुए। उड़ीसा में एक सौ सैंतालीस सीटों के लिए चुनाव हुए, बीजेपी को पहली बार इस राज्य में बहुमत मिला। आंध्र प्रदेश में 175 सीटों के लिए मतदान हुए, टीडीपी को बहुमत हासिल हुआ 135, एनडीए को पूर्ण बहुमत एक प्रकार से यहाँ पर हासिल हुआ। अरुणाचल प्रदेश में 60 सीटों पर चुनाव हुए, बीजेपी को यहाँ पर 46 सीटों के साथ बहुमत मिला। सिक्किम में 32 सीटें थी, एसकेएम को 31 सीटें प्राप्त हुई 32 में से, ठीक है। चीफ मिनिस्टर क्रमशः उड़ीसा में मोहन मांझी, आंध्र प्रदेश में चंद्रबाबू नायडू, अरुणाचल प्रदेश में पेमा खांडू और सिक्किम में प्रेम सिंह तमांग बने। कासा दक्षिण कोरिया के द्वारा राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसी की स्थापना की गई है, जिसका नाम कासा है। हेडक्वार्टर इसका कहाँ होगा? साचोन प्रांत में। पीवी सिंधु स्वास्थ्य व स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा तंबाकू नियंत्रण के लिए इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है पीवी सिंधु को। क्लाउडिया शीनबाम मेक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। कौन? क्लाउडिया शीनबाम, मेक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति। रामसर स्थल भारत में अब कुल पचासी रामसर हो रामसर स्थल हो गए हैं। पहले अस्सी थे, बाद में बिहार के दो बने थे, नागी और नकटी पक्षी अभ्यारण्य, और अभी हाल ही में तमिलनाडु के दो और मध्य प्रदेश का एक, कुल तीन अभ्यारण्य और जुड़ गए, तीन और रामसर स्थल जुड़ गए, तो अब पचासी हो गए भारत में। तमिलनाडु के नंजरायन और काजू वैली पक्षी अभ्यारण्यों को रामसर में शामिल किया गया है। मध्य प्रदेश का एक स्थल जो तवा जल जलाशय है, इसको आर्द्रभूमि अर्थात रामसर स्थल के रूप में शामिल किया गया है, तो अब पचासी हो गए हैं। बायो फार्मास्यूटिकल गठबंधन बीएफए भारत, दक्षिण कोरिया, अमेरिका, जापान और यूरोपीय यूनियन द्वारा आपूर्ति श्रृंखला में लचीलेपन के लिए, किसमें आपूर्ति श्रृंखला में? बायो फार्मा जो उत्पाद हैं उसमें उद्घाटन लचीलेपन के लिए इसको शुरू किया गया है। उद्घाटन बैठक सैन डियागो अमेरिका में बायो इंटरनेशनल कन्वेंशन 2024 के दौरान किया गया। ये भी पूछ सकता है बायो इंटरनेशनल कन्वेंशन कहाँ हुआ, तो सैन डियागो में हुआ। बिमरेन पहल ब्लू इकोनॉमी में शोध को बढ़ावा देने के लिए बिम्स्टेक देशों के।
पीएचडी छात्रों के लिए आरंभ पहल है बिम रेन पहल, भारतीय विदेश मंत्रालय की यह पहल है। 9 जून को पीएम मोदी का तीसरी बार शपथ ग्रहण कब हुआ? 9 जून को हुआ। तृष्णा मिशन भारत और फ्रांस का, अर्थात इसरो और सीएनईएस का ऊर्जा और जल बजट की निगरानी के लिए लॉन्च किया गया मिशन है। अर्थ केयर उपग्रह ईएसए यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी का उपग्रह है। पृथ्वी के जलवायु के अध्ययन के लिए इसको प्रेषित किया गया किसके द्वारा? फाल्कन नाइन रॉकेट के द्वारा। मलावी राजधानी जिसकी लालांगवे है, अफ्रीका का स्थलरुद्ध देश है। उपराष्ट्रपति सैलोस चिलिमा जो यहाँ के थे, उनका विमान हादसे में निधन हो गया। मोदी 3.0 का पहला निर्णय क्या था? जो मोदी सरकार की ये जो तीसरी पाली है, इसका पहला निर्णय क्या था? प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की सत्रहवीं किस्त को मंजूरी देना। कुवैत में सात मंजिला इमारत में आग लगने से सैकड़ों मजदूरों की मौत हो गई, जिसमें बयालीस भारतीय भी शामिल थे। संयुक्त राष्ट्र संघ वर्ष 2025 को किस रूप में घोषित किया इसने? क्वांटम विज्ञान और प्रौद्योगिकी का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में। विज्ञान विद्युत रक्षक भारतीय सेना के द्वारा आरंभ इंटरनेट ऑफ थिंग आधारित ट्रैकिंग, सुरक्षा और नियंत्रण प्रणाली है, विद्युत रक्षक इसका नाम है। एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट को पछाड़ करके एप्पल जो है दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है। बिहार उच्च न्यायालय ने बिहार सरकार के आरक्षण संबंधी 50 प्रतिशत से बढ़ाकर जो पैंसठ प्रतिशत करने का निर्णय था उसको रद्द कर दिया। सूरमा पाढ़ी उड़ीसा विधानसभा की दूसरी महिला स्पीकर बन गई। कौन? सूरमा पाढ़ी। तजाकिस्तान हिजाब तथा इस्लामी परिधान पर प्रतिबंध लगाने वाला देश बना। कौन? तजाकिस्तान। चिनाब railway ब्रिज विश्व का सबसे ऊँचा railway ब्रिज है, रियासी जिला जम्मू कश्मीर में स्थित है। तीन सौ उनसठ मीटर ऊँचा है, अर्थात एफिल टावर से 35 मीटर ज्यादा ऊँचा है। उधमपुर, श्रीनगर और बारामूला रेल लिंक पर यह स्थित है। थाईलैंड दक्षिण पूर्व एशिया में समलैंगिक विवाह को मान्यता देने वाला पहला देश बन गया है थाईलैंड। खालूबार युद्ध स्मारक भारतीय सेना के द्वारा कारगिल दिवस की 25वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में लद्दाख में इस स्मारक को खोला गया है, खालूबार युद्ध स्मारक। SVOM space variable object monitor gamma ray विस्फोटों का अध्ययन करने के लिए चीन और फ्रांस का संयुक्त अभियान है। क्या नाम है? SVOM, चीन और फ्रांस का गामा रे विस्फोटों का अध्ययन करने के लिए। कोझिकोड केरल में स्थित है, यूनेस्को के द्वारा भारत के पहले साहित्य के शहर के रूप में सम्मानित किया गया इसे। किसे? किसे? कोझिकोड को।
श्रीनगर विश्व का शिल्प, विश्व शिल्प परिषद द्वारा विश्व शिल्प शहर के रूप में हाल ही में इसको नामित किया गया है। इस तरीके से चौथा भारतीय शहर हो गया है विश्व शिल्प शहर का दर्जा पाने वाला। इसके पहले जयपुर, मल्लपुरम और मैसूर को यह दर्जा मिल चुका है। अंकटाड साठवीं वर्षगांठ इस वर्ष थी उसकी। इस अवसर पर इसने अपना नाम बदल लिया। पहले इसका नाम UN conference on trade and development हुआ था, हुआ, होता था। अब क्या हो गया? यूएन ट्रेड एंड डेवलपमेंट हो गया। हालाँकि संक्षिप्त नाम अंकटाड ही रहेगा इसका। मध्य प्रदेश मंत्रियों को अब आयकर भुगतान स्वयं करना होगा, राज्य सरकार पर अभी तक भारित होता था। मध्य प्रदेश सरकार ने यह निर्णय लिया है। मुंबई भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस समर्थित संस्थान यूनिवर्सल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विश्वविद्यालय यहाँ पर खोला गया है। संस्थापक इस विश्वविद्यालय के कौन है? तरुण आनंद। गांधीनगर गुजरात में राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय परिसर में भारतीय ओलंपिक अनुसंधान और शिक्षा केंद्र का उद्घाटन किया गया है। अठारहवीं लोकसभा में स्पीकर ओम बिरला और 10 वर्षों में पहली बार लोकसभा में विपक्ष के नेता का पद भरा। कौन बना लोकसभा में विपक्ष का नेता? राहुल गांधी बने। हालाँकि यह जो पद है वो संवैधानिक पद नहीं है। अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन निन्यानवेवां सदस्य स्पेन, सौवां सदस्य पराग्वे और अभी हाल ही में एक सौ एकवां सदस्य कौन बना है? नेपाल बना है। हंसा मेहता जो प्रसिद्ध स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी थी और मानवाधिकार जो घोषणा पत्र था उसको ड्राफ्ट करने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी, संयुक्त राष्ट्र का जो मानवाधिकार चार्टर था। तो संयुक्त राष्ट्र की महासभा के द्वारा कूटनीति में महिलाओं के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर इनको सम्मानित किया गया हंसा मेहता को। विपणन सत्र 2024-25 के लिए खरीफ फसलों का एमएसपी घोषित किया गया है, जिसमें महत्वपूर्ण फसल धान का हो सकता है पूछ ले। सामान्य जो था उसमें 117 की रुपए की बढ़ोतरी हो गई है। पहले दो हजार एक सौ तिरासी तिरासी रुपए प्रति क्विंटल था, अब तेईस सौ रुपए प्रति क्विंटल हो गया है। वहीं ग्रेड ए धान की कीमत पहले दो हजार दो सौ तीन रुपए प्रति क्विंटल थी, अब दो हजार तीन सौ बीस रुपए प्रति क्विंटल हो गई है। दोनों में एक सौ सत्रह रुपए का इजाफा हुआ है। आज़म इस्तेहकाम पाकिस्तान के द्वारा आतंकवाद के विरुद्ध शुरू अभियान है आज़म इस्तेहकाम। जनरल उपेंद्र द्विवेदी भारत के नए सेना प्रमुख बने हैं, तीसवें सेना प्रमुख बने हैं मनोज पांडे की जगह पर। लद्दाख उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम के तहत पूर्ण कार्यात्मक साक्षरता हासिल करने वाली पहली प्रशासनिक इकाई बन गई है। कौन? लद्दाख। सत्तानवे प्रतिशत से अधिक साक्षरता दर यहाँ पर हासिल हो गई है। उल्लास क्या है? Understanding of life long learning for all in society, जीवन पर्यंत सीखने का के सिद्धांत पर आधारित है। वर्ष 2022 से 2027 तक के लिए आरंभ है। 15 वर्ष या अधिक के लोग इसमें शामिल हैं जो स्कूली शिक्षा से वंचित रह गए हैं। मार्क रूटे डच प्रधानमंत्री थे, नीदरलैंड के प्रधानमंत्री थे, नाटो के नए महासचिव बन गए ये, ठीक है। एंटोनियो कोस्टा पुर्तगाल के पूर्व प्रधानमंत्री थे, यूरोपीय परिषद के नए अध्यक्ष बन गए हैं। डेनमार्क पशुधन उत्सर्जन पर दुनिया का पहला कार्बन टैक्स लगाने वाला देश बना है कौन? डेनमार्क। अभ्यास डीआरडीओ के एरोनॉटिकल डेवलपमेंट प्रयोगशाला, जो कि एडीई बेंगलुरु में स्थित है, इसके द्वारा निर्मित high speed expendable aerial target है। क्या नाम है? अभ्यास। हाल ही में इसका सफल परीक्षण डीआरडीओ के द्वारा किया गया। यूएई और भारत ने जून 2024 में सीईपीए व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए। कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट पर साइन किए यूएई ने भारत के साथ जून 2024 में। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में पाँच नए सदस्य अस्थायी कौन बने हैं? पाकिस्तान, सोमालिया, पनामा, डेनमार्क और यूनान। एक जनवरी 2025 से ये कार्यभार संभालेंगे अपना। महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री मेरी लाडली बहन योजना और लाडला भाई योजना शुरू हुए, जिसका चुनाव पर जो जीत हुई है काफ़ी असर देखा गया। मुख्यमंत्री लाडली बहन योजना में 21 से 60 वर्ष की महिलाओं को रुपए 1500 मासिक वित्तीय सहायता दी जाएगी। पात्र महिलाएँ जो होंगी, गरीबी, आय आदि को आधार बनाया गया है इसमें। वहीं लाडला भाई योजना में बारहवीं पास युवाओं को छह हज़ार रुपए प्रतिमाह, डिप्लोमा प्राप्त युवाओं को आठ हज़ार रुपए प्रतिमाह और ग्रेजुएट युवाओं को दस हज़ार रुपए प्रतिमाह तक की सहायता दी जाएगी। महाराष्ट्र के अमरावती में एयर India के द्वारा दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा फ्लाइंग स्कूल खोला जाएगा। कहाँ पे? अमरावती में। डिक स्कूप नीदरलैंड के नए प्रधानमंत्री बने हैं। निर्माण पोर्टल केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी के द्वारा। यूपीएससी में प्रीलिम्स पास कर चुके लोगों के जो छात्र हैं, उनकी सहायता के लिए निर्माण पोर्टल जारी किया गया, लॉन्च किया गया। एमएसएमई सहज एक एप्लीकेशन है। स्टेट bank ऑफ़ India के द्वारा एमएसएमईज को 15 मिनट के भीतर बिना मैनुअल हस्तक्षेप के एक लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता ऋण देने के लिए, वित्तीय सहायता नहीं, कर्ज देने के लिए इसको शुरू किया गया है। एमएसएमई सहज। भारत अपने संपूर्ण प्राणी जगत की चेक लिस्ट तैयार करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? भारत। कीर स्टार्मर ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। हाल ही में हुए चुनाव में लेबर पार्टी विजेता बनी। कंजर्वेटिव की चौदह वर्षीय सत्ता समाप्त हो गई। बजाज ऑटो दुनिया की पहली सीएनजी बाइक फ्रीडम किसने लॉन्च की? बजाज ऑटो ने। दुनिया की पहली सीएनजी बाइक नितिन गडकरी ने इसको दिल्ली में लॉन्च किया। संपूर्णता अभियान 4 जुलाई से 30 सितंबर 2024 तक चलने वाला नीति आयोग के द्वारा शुरू अभियान है संपूर्णता अभियान। आकांक्षी जिला और ब्लॉक जो आकांक्षी हैं।
उन आकांक्षी जिला कार्यक्रम, आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम, इनमें इनके कार्यक्रमों के प्रभाविकता में वृद्धि लाने के लिए छह मापदंडों पे कार्य करता है संपूर्णता अभियान। जोरावर स्वदेशी हल्के टैंक हैं, डीआरडीओ और एल एन टी के द्वारा इसका विकास किया गया है। प्रधानमंत्री मोदी 8 से 10 जुलाई रूस और ऑस्ट्रिया यात्रा पर गए। इस दौरान वो बाईसवीं भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन में भी हिस्सा लेने गए। रूस में 8 से 9 जुलाई गए, फिर ऑस्ट्रिया गए। रूस में इनको सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार the Order of the Andrews the Apostle से सम्मानित किया गया। 2019 में इसकी घोषणा की जा चुकी थी। मोदी पहले भारतीय नेता बने हैं यह सम्मान पाने वाले। ऑस्ट्रिया इसके बाद गए प्रधानमंत्री, 9 से 10 जुलाई वहां पर रहे। भारत ऑस्ट्रिया संबंधों का ये पचहत्तरवां वर्ष भी है। इकतालीस वर्ष बाद कोई भारतीय प्रधानमंत्री ऑस्ट्रिया गया था। हरित हाइड्रोजन पर समझौता ऑस्ट्रिया के साथ भारत ने किया। इस दौरान ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया के जो चांसलर हैं, क्या नाम है उनका? कार्ल नेहमर नाम है इसका, इनका। Project Pari, public art of India, सार्वजनिक कला के साथ दिल्ली का सौंदर्य बढ़ाने के लिए प्रोजेक्ट परी लॉन्च किया गया है संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। इसे विश्व धरोहर समिति, जो यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति है, जिसका छियालीसवां सत्र नई दिल्ली में आयोजित हुआ, उसके तहत शुरू किया गया है प्रोजेक्ट परी को। गौतम गंभीर भारतीय क्रिकेट टीम के जो पुरुष टीम है उसके नए मुख्य कोच बने हैं। B core Bharat centre for Olympic research and education, राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय जो गांधीनगर गुजरात परिसर में है, भारत का पहला ओलंपिक अध्ययन व अनुसंधान केंद्र यहाँ पर शुरू किया गया है। बी कोर इसका नाम है। मेडविस, ये मेडिकल डिवाइस इंफॉर्मेशन सिस्टम है जिसको विश्वास संगठन ने लॉन्च किया है। कोलंबो सुरक्षा सम्मेलन वर्ष 2011 में भारत, श्रीलंका और मालदीव के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। इसका मुख्यालय कोलंबो श्रीलंका में है। 2022 में मॉरिशस इसका चौथा सदस्य बना था। हाल ही में पांचवां सदस्य कौन बना है? बांग्लादेश। 25 जून को भारत सरकार के द्वारा संविधान हत्या दिवस के रूप में घोषित किया गया। 25 जून दो उन्नीस सौ पचहत्तर को दरअसल आपातकाल लागू किया था देश में, इसलिए इस दिवस <clears throat> इस दिवस को घोषित किया गया है। एग्रीश्योर फंड स्टार्टअप व कृषि उद्यमियों के लिए 750 करोड़ रुपए के फंड की घोषणा हाल ही में सरकार ने की है। इस फंड का जो प्रबंधन है, नाबार्ड से 250 करोड़ रुपए, कृषि व किसान कल्याण विभाग से 250 करोड़ रुपए और वित्तीय संस्थानों से 250 करोड़ रुपए जुटाए जाएंगे। कुल साढ़े सात सौ करोड़ के कोष की घोषणा ये की गई थी। इसका नाम एग्रीश्योर फंड है।
स्टार्टअप और कृषि उद्यमियों को बढ़ावा दिया जाएगा इसके माध्यम से। Kerala people's biodiversity register PBR तैयार करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। केपी शर्मा ओली तीसरी बार नेपाल के प्रधानमंत्री बन गए हैं। फरीदाबाद, हरियाणा में डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा जैव प्रौद्योगिकी केंद्र परिसर में एशिया की पहली और विश्व की नौवीं प्री क्लिनिकल नेटवर्क सुविधा लॉन्च की गई है। पाल कगामे चौथी बार रवांडा के राष्ट्रपति बने हैं। कौन? पाल पाल कगामे। अस्मिता परियोजना, प्रोजेक्ट अस्मिता जिसको कहते हैं, भारतीय भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा मंत्रालय और यूजीसी के द्वारा लॉन्च किया गया है मिलकर के। इसका लक्ष्य पाँच वर्षों में 22 भाषाओं में बाईस हजार पुस्तकें तैयार करना है। प्रत्येक भाषा में एक एक हजार पुस्तकें तैयार करना है। नीति आयोग का पुनर्गठन हाल ही में किया गया 16 जुलाई 2024 को। अध्यक्ष प्रधानमंत्री पदेन होते हैं, उपाध्यक्ष डॉक्टर सुमन के बेरी हैं और सीईओ बी आर सुब्रमण्यम हैं। अंतरिक्ष अनुसंधान कमेटी कोस्पार उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना की गई थी, हेडक्वार्टर इसका पेरिस में है। पैंतालीसवें वैज्ञानिक सभा का इसके आयोजन हुआ दक्षिण कोरिया के बुसाने शहर में। भारतीय वैज्ञानिकों क्रमशः प्रहलाद अग्रवाल और अनिल भारद्वाज को हैरी मैसी अवार्ड और विक्रम साराभाई पदक से सम्मानित किया गया। यह द्विवार्षिक आयोजन है। बुसाने दक्षिण कोरिया में आयोजित हुआ। एमवीसी चेंज दुनिया की पहली वाणिज्यिक यात्री फेरी है जो 100 परसेंट हाइड्रोजन ईंधन से संचालित है। सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में लॉन्च की गई। 100 परसेंट हाइड्रोजन ईंधन से संचालित है MV Sea Change. The rain Missy Elliott का प्रतिष्ठित गीत है द रेन, जिसे नासा ने प्रकाश की गति से अंतरिक्ष भेजा, प्रकाश की गति से। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम भारतीय दिग्गज लिएंडर पेस और विजय अमृत राज पहले भारतीय व एशियाई टेनिस पुरुष खिलाड़ी बन गए इस हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले। भारत 28वां देश बन गया जिस, जिसके खिलाड़ी टेनिस हॉल ऑफ फेम में शामिल हुए हैं। रामसेस ये क्या है? Rapid Apophis mission for safety European space agency के द्वारा क्षुद्र ग्रह अपोफिस को वर्ष 2019 में जो पृथ्वी से निकट या फिर टकराने की जो कल्पना है उसको रोकने के लिए यह कार्यक्रम है रामसेस। मनोलो मार्केज स्पेन के हैं, भारतीय फुटबॉल टीम के मुख्य कोच बने हैं। आइजोल मिजोरम की राजधानी है। आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव के द्वारा भारत का 500वां सामुदायिक रेडियो स्टेशन जिसका नाम अपना रेडियो 90.0 एफएम है, इसको शुरू किया गया। तुर्की संसद द्वारा आवारा कुत्तों की इच्छा मृत्यु संबंधी विवादास्पद कानून पारित किया गया। कहाँ के? तुर्की के संसद के द्वारा। इस्माइल हानिया हमास का प्रमुख था। तेहरान, ईरान में इजरायली हमले में इसकी मृत्यु हुई है। 123 समझौता दरअसल 123 क्या है? अमेरिकी परमाणु ऊर्जा एक्ट की धारा सेक्शन 123 है, जिसको 123 एग्रीमेंट कहा जा रहा है। क्या है ये? अमेरिका सिंगापुर का असैन्य परमाणु सहयोग समझौता है। 30 वर्षों के लिए यह समझौता किया गया है। नई दिल्ली, यहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा संग्रहालय युग युगीन भारत संग्रहालय स्थापित होगा। हाल ही में यह सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट का भाग है। युग युगीन भारत संग्रहालय पर राज्य संग्रहालय सम्मेलन का उद्घाटन केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के द्वारा नई दिल्ली में किया गया। पंजाब राज्य बनाम दविंदर सिंह वाद हाल ही में काफी चर्चा में रहा। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली सात न्यायाधीशों के खंडपीठ का फैसला आया, छह एक से यह फैसला आया। केवल एकमात्र न्यायमूर्ति बेला त्रिवेदी इसके विपक्ष में थी। एससी एसटी उपवर्गीकरण को सही उचित ठहराया गया और इसका अधिकार राज्यों को दिया गया कि एससी एसटी उपवर्गीकरण कर सकते हैं, राज्यों को यह अधिकार है। यामिनी कृष्णमूर्ति भरतनाट्यम कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्यांगना भारत की थी। तिरासी वर्ष की आयु में हाल ही में इनका निधन हुआ है अगस्त 2024 में। पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण तीनों ही पद्म अवार्ड इनको प्राप्त हो चुके हैं भारत रत्न छोड़ करके। बाब रे कनाडा के राजदूत थे यूएनओ में, संयुक्त राष्ट्र संघ में। यूएन इकोसॉक संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद के अध्यक्ष चुने गए हैं बाब रे, कनाडा के हैं ये। एक्सियोम फोर क्या है? इसरो और नासा का यह मिशन है एक्सियोम फोर। वर्ष 2023 में प्रधानमंत्री मोदी की यूएसए यात्रा में इसको घोषित किया गया था। अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए भारत ने एक्सियोम फोर के लिए दो लोगों को चुना है। शुभांशु शुक्ला पायलट के रूप में जाएँगे और प्रशांत बालकृष्ण जो बैकअप पायलट के रूप में जाएँगे। चंडीगढ़ गृह मंत्री द्वारा नए आपराधिक कानूनों से संबंधित चार ऐप लॉन्च किए गए यहाँ पर, ई साक्ष्य, ई समन, न्याय सेतु और न्याय श्रुति। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अगस्त में फिजी यात्रा पे गईं, जहाँ पर फिजी का सर्वोच्च नागरिक सम्मान companion of the order of Fiji से इनको सम्मानित किया गया। हरियाणा सरकार द्वारा सभी फसलों को एमएसपी पर खरीदने की घोषणा की गई। इसके साथ ही ऐसा करने वाला पहला राज्य होगा, इस तरीके का काम करने वाला, एमएसपी पर सभी फसलों को खरीदने वाला। गोवा विधानसभा में एसटी के लिए सीटें आरक्षित करने के लिए विधेयक कहां पर पारित हुआ हाल ही में? गोवा में। संसद में यह विधेयक पेश हुआ है, ठीक है। नौ राज्यों में नए राज्यपाल हाल ही में बनाए गए हैं, इनके नाम याद रखिएगा। अगस्त 2024 में झारखंड में संतोष गंगवार, सिक्किम में ओपी माथुर, राजस्थान में हरिभाऊ बांगड़े, तेलंगाना में जिष्णु शर्मा, मेघालय में सी एच विजय शंकर, छत्तीसगढ़ में रमन डेका, महाराष्ट्र में सीपी राधाकृष्णन, पंजाब में गुलाब चंद कटारिया और असम में Lakshman Acharya. RBI reserve bank of India लगातार नौवीं बार रेपो दर को इसने अपरिवर्तित रखा। Repo rate 6.5 percent, reverse repo rate 3.35 percent, bank rate 6.75 percent है। आंध्र प्रदेश स्थानीय निकाय चुनाव में दो बच्चों वाली जो नीति थी, अनिवार्यता थी, उसको समाप्त करने का फैसला हाल ही में सरकार ने लिया है। Thousand sail constellation space X के स्टारलिंक के मुकाबले चीन की परियोजना है थाउजेंड सेल कंस्टेलेशन परियोजना, चीन की परियोजना है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अगस्त 2024 में न्यूजीलैंड की यात्रा पर रही। वहां की मायो, माओरी जनजाति के पाहिरी उत्सव में इन्होंने भाग लिया। वहां के ऑकलैंड में भारत द्वारा वाणिज्यिक दूतावास खोलने की घोषणा की। इसके बाद ये तिमोर लेस्ते की यात्रा पर गई, जहां वहां के सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand collar of Timor Leste से सम्मानित की गई। Million designers billion dreams day NRLM Deendayal Upadhyay Antyodaya Yojana, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत मिलियन डिजाइनर्स बिलियन ड्रीम्स इसको शुरू किया गया है। ग्रामीण उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए इसको शुरू किया गया है। भारत की जन औषधि योजना में शामिल होने वाला पहला देश कौन बन गया है? मॉरिशस बन गया है। अंडमान निकोबार की जनजाति है शोम्पेन, जो 18वीं लोकसभा में पहली बार जिसने मतदान किया। हैदराबाद में पहले राष्ट्रीय पुरालेख डिजिटल संग्रहालय की आधारशिला रखी गई। इसके साथ ही हैदराबाद में कान्हा शांतिवनम में वैश्विक आध्यात्मिक महोत्सव भी आयोजित किया गया। मुखी क्या है? ज्वालामुखी से याद रखिएगा, इसकी माँ है ज्वाला और इसका, इसकी पुत्री है मुखी। चीता पुनर्वास परियोजना के तहत कूनो राष्ट्रीय उद्यान में भारत में जन्मी पहली मादा शावक है, क्या नाम है इसका? मुखी। गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व छत्तीसगढ़ का चौथा बाघ अभ्यारण्य बनेगा। अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा बाघों की आबादी बढ़ाने के लिए इसकी घोषणा की गई। नागालैंड आपदा प्रबंधन बीमा योजना हाल ही में शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बना है। आपदा प्रबंधन बीमा योजना शुरू करने वाला। हिंद महासागर में पानी के नीचे तीन संरचनाओं का नामकरण भारतीय प्रस्ताव जो था उसको यूनेस्को ने, यूनेस्को के एक आयोग ने अनुमति या मान्यता प्रदान कर दी। कौन कौन से तीन स्थान हैं ये? अशोक सी माउंट, चंद्रगुप्त रिज और कल्पतरु रिज। इसके पहले भी भारत के ऐसे चार नाम मान्यता प्राप्त कर चुके हैं, रमन रिज, पड़ियक्कर रिज, सागर कन्या और वाडिया गयोट।
अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त 2024 को धूमधाम से मनाया गया। इसकी थीम क्या थी? विकसित भारत एट the rate दो प्रधानमंत्री modi ने लगातार ग्यारहवीं बार लाल किले से संबोधित किया। श्रीथा थाविसिन थाईलैंड के पूर्व प्रधानमंत्री थे। रिश्वत मामले में शामिल कैबिनेट सदस्य को नियुक्त करने के कारण न्यायालय द्वारा पद से इनको हटा दिया गया। नैतिक उल्लंघन, जिसको फेड थाई पार्टी भी कहा जाता है। पेंतोंग टार्न शिनवात्रा सबसे युवा व दूसरी महिला प्रधानमंत्री बन गई हैं इनके हटने के बाद। फेड थाई पार्टी मामला इसको कहा जा रहा है, इसलिए याद रखिएगा, मेन हो सकता है यही पूछ ले आपसे। तो फेड थाई पार्टी के नैतिक उल्लंघन के मामले में थाईलैंड के पूर्व पीएम सीथा थाविसेन हटा दिए गए न्यायालय से। इन्होंने खुद नहीं किया था, लेकिन एक ऐसे सदस्य को नियुक्त करना भी जिसके ऊपर भ्रष्टाचार के रिश्वत के आरोप हैं, ये भी नैतिक उल्लंघन माना गया अदालत के द्वारा। जल प्रौद्योगिकी केंद्र भारत और इजराइल के द्वारा आईआईटी मद्रास में स्थापित होगा। कौन? क्या? जल प्रौद्योगिकी केंद्र भारत इजराइल के सहयोग से स्थापित करेगा आईआईटी मद्रास में। नई दिल्ली में कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा राष्ट्रीय कीट निगरानी प्रणाली एनपीएसएस का उद्घाटन किया गया। कहां पे? नई दिल्ली में। गौरव क्या है? 1000 किलोग्राम का लॉन्ग रेंज ग्लाइड बम है। डीआरडीओ के द्वारा इसका सफल परीक्षण किया गया। सुपर ब्लू मून 19 अगस्त 2024 को यह दुर्लभ परिघटना दिखी, जब चाँद अपनी कक्षा में पृथ्वी के सबसे नजदीक बिंदु पर रहता है तो पहले की तुलना में बड़ा और चमकीला दिखता है। 10 से 20 वर्षों में यह परिघटना दिखाई पड़ती है। Bharat Japan two plus two वार्ता, जो तीसरी वार्ता थी ऐसी, नई दिल्ली में अगस्त 2024 में आयोजित हुई। इसके पहले पहली वार्ता भारत जापान की इस तरह की 2019 में नई दिल्ली में हुई थी और दूसरी 2022 में टोक्यो में हुई थी। जापान की तरफ से विदेश मंत्री मित्रा योको कमिकावा और रक्षा मंत्री किहारा माइनोरू ने इस सम्मेलन में हिस्सा लिया। जैक्सन होल संगोष्ठी वार्षिक आर्थिक आयोजन है। यूएसए के कंसास में फेडरल रिजर्व bank के द्वारा 1978 से इसका आयोजन किया जाता है। हाल ही में इसका आयोजन किया गया है। पावेल दुरोव टेलीग्राम जो ऐप है उसके संस्थापक, सह संस्थापक और सीईओ थे। इनको हाल ही में गिरफ्तार किया गया फ्रांस में। आपको बता दें टेलीग्राम की स्थापना इन्होंने 2013 में की थी। मिशन रूमी भारत द्वारा 24 अगस्त 2024 को चेन्नई से अपना पहला पुनः प्रयोज्य hybrid rocket Rumi one launch किया गया भारत के द्वारा। ध्यान रखिएगा कहां से? चेन्नई से। भारत का पहला पुनः प्रयोज्य हाइब्रिड रॉकेट है रूमी वन, इसी को मिशन रूमी कहा गया। यूपीएस यूनिफाइड पेंशन स्कीम केंद्रीय कैबिनेट के द्वारा केंद्रीय कर्मचारियों के लिए हाल ही में इसको स्वीकृति प्रदान की गई। यह 1 अप्रैल 2025 से लागू होगा। इसमें 10% योगदान कार्मिक का होगा।
एनपीएस में जो 14 परसेंट योगदान होता था सरकार का, अब अठारह दशमलव पाँच परसेंट का योगदान सरकार का रहेगा। दस वर्ष की सेवा पर न्यूनतम दस हज़ार रुपए पेंशन की गारंटी दी जाएगी। पच्चीस वर्ष सेवा पर पूरी पेंशन प्रदान की जाएगी। अंतिम वर्ष के औसत बेसिक आय का यह पचास प्रतिशत होगी। इस महा, अर्थात पूरी पेंशन लेने के लिए आपको मतलब 25 वर्ष नौकरी करना अनिवार्य होगा। उसके नीचे रहने पर आनुपातिक रूप से वेतन दिया जाएगा पेंशन दिया जाएगा। महाराष्ट्र पहली राज्य सरकार हो गई है जिसने यूपीएस को अपना लिया है, ठीक है। प्रधानमंत्री मोदी 21 से 22 अगस्त पोलैंड की यात्रा पर रहे और 23 अगस्त को यूक्रेन की यात्रा पर रहे। पोलैंड की यात्रा की बात करें तो उन्नीस सौ उन्नीस उन्यासी में मोरारजी देसाई गए थे। उसके बाद 45 वर्षों के बाद भारतीय प्रधानमंत्री की पोलैंड यात्रा थी। यूक्रेन 23 अगस्त को प्रधानमंत्री गए, किसी भारतीय प्रधानमंत्री की पहली यह यात्रा थी यूक्रेन की, तो ऐतिहासिक यात्रा थी। रेल फोर्स वन से ये पोलैंड पहुँचे। चार भीष्म क्यूब उपहार में यूक्रेन को इन्होंने दिया। इसके साथ ही यूक्रेन के साथ चार memorandum of memorandum of understanding पर हस्ताक्षर किए। बारह नए औद्योगिक शहर हाल ही में कैबिनेट ने, केंद्रीय कैबिनेट ने अट्ठाईस हजार छह सौ दो करोड़ रुपए के बजट के साथ बारह नए औद्योगिक शहरों की स्थापना को मंजूरी दी। आपको बता दें कि आठ इस तरह के औद्योगिक शहर पहले से ही विकास के चरण में हैं, अब कुल बीस हो जाएँगे। ये बारह कौन कौन है याद रखिएगा। खुरपिया उत्तराखंड का, राजपुरा पटियाला पंजाब का, दिघी महाराष्ट्र का, आगरा उत्तर प्रदेश का, प्रयागराज उत्तर प्रदेश का। दोनों याद रखिएगा, आगरा और प्रयागराज उत्तर प्रदेश के हैं। पलक्कड़ केरल का, गया बिहार वाले भी याद रखिए। जहीराबाद तेलंगाना का, ओरवाकल आंध्र प्रदेश का, ओकार्थी आंध्र प्रदेश का, जोधपुर राजस्थान का, पाली राजस्थान का। हिमाचल प्रदेश महिलाओं के लिए विवाह की न्यूनतम आयु बढ़ाकर कितनी कर दी गई? 21 वर्ष। किस राज्य ने? हिमाचल प्रदेश ने। बायो ई थ्री, ई थ्री क्या है? इकोनॉमी, एनवायरनमेंट और एम्प्लॉयमेंट। केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा हाल ही में इसको मंजूरी दी गई। जैव निर्माण नीति है। सार्क खोज व बचाव किट है। आगरा स्थित एडीआरडीई प्रयोगशाला जो डीआरडीओ की प्रयोगशाला है, इसमें इसका निर्माण किया गया है। हाल ही में नौसेना के द्वारा इसका परीक्षण किया गया। विश्व bank अमेजन पुनर्वनीकरण से निपटने के लिए दुनिया का पहला कार्बन रिमूवल बांड जारी किया। किसने? वर्ल्ड bank ने। टेनेजर वन नासा के द्वारा मीथेन उत्सर्जन की निगरानी के लिए लॉन्च उपग्रह है। क्या नाम है? टेनेजर वन नासा के द्वारा। कृष्ण गमन पथ मध्य प्रदेश और राजस्थान सरकार की यह संयुक्त परियोजना है। दोनों के मुख्यमंत्रियों ने हाल ही में इसकी घोषणा की। मथुरा उत्तर प्रदेश को उज्जैन से यह जोड़ेगा, राजस्थान के विभिन्न मार्गों से होकर जाएगा। रीसेट खेल मंत्रालय का कार्यक्रम रीसेट है, जिसको हाल ही में शुरू किया गया। सेवानिवृत्त एथलीटों के लिए इसको शुरू किया गया है खेल मंत्रालय के द्वारा। रीसेट नाम है इसका। बधावन पोर्ट, पालघर जिला महाराष्ट्र में बधावन पोर्ट स्थित है। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा शुभारंभ इसका किया गया है। भारत का सबसे बड़ा गहरे जल का यह बंदरगाह होगा। धुली खेल नेपाल का पहला विश्वास संगठन मान्यता प्राप्त स्वस्थ शहर घोषित किया गया है धुली खेल को। हेमा समिति, मलयालम सिनेमा में महिला उत्पीड़न की जाँच के लिए न्यायमूर्ति हेमा की अध्यक्षता में कमेटी बनी थी, जिसने अपनी रिपोर्ट में महिलाओं के उत्पीड़न की बात सामने लाई है। राकेश पाल भारतीय तटरक्षक बल के प्रमुख थे, जिसका हृदयाघात से निधन हो गया अगस्त 2024 में। आईएनएस अरिघात भारत की दूसरी परमाणु पनडुब्बी है, एसएसबीएन है। हाल ही में नौसेना में इसको शामिल किया गया है। हिलकोल बीबीवी 131 भारत बायोटेक के द्वारा हिलमैन एक कंपनी है, इसके सहयोग से विकसित मौखिक हैजा वैक्सीन है, मुख से लेने वाली हैजा की वैक्सीन है हिलकोल। प्रोजेक्ट नमन क्या है? रक्षा पेंशन भोगियों और उनके रिश्तेदारों की मदद के लिए भारतीय सेना का कार्यक्रम है। नालंदा महाविहार बिहार में जो कि स्थित है, अंतरराष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ के द्वारा गुरु पद्म संभव के, जिनका तिब्बत में बौद्ध धर्म की स्थापना का एक उनको श्रेय दिया जाता है, के जीवन पर दो दिवसीय अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित हुआ। समुद्र प्रताप क्या है? भारतीय तटरक्षा बल का पहला स्वदेशी प्रदूषण नियंत्रण पोत है। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा इसका निर्माण किया, हाल ही में गोवा में इसे लॉन्च किया गया। तंजावुर वीणा जीआई टैग पाने वाला पहला भारतीय संगीत वाद्य यंत्र बन गया है। कौन? तंजावुर वीणा। विथ्या रामराज तिरसठवें राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक चैंपियनशिप बेंगलुरु में जो कि आयोजित हुआ था, 400 मीटर बाधा दौड़ में उनतालीस वर्ष पुराने पीटी उषा के रिकॉर्ड को इन्होंने ध्वस्त कर दिया। TTOS trusted tour operator system दक्षिण अफ्रीका द्वारा भारत और चीन से पर्यटन बढ़ाने के लिए यह शुरू किया गया है। अपराजिता बलात्कार विरोधी विधेयक हाल ही में अपराजिता इसको पश्चिम बंगाल सरकार ने पारित किया। आरजी मेडिकल कॉलेज कोलकाता में जो जूनियर डॉक्टर था उससे थी, उसके साथ जो रेप कांड हुआ था जघन्य, उसके बाद दबाव के बाद पश्चिम बंगाल सरकार का कड़ा कानून आया, इसे अपराजिता के नाम से जाना जाता है। और इस तरह से नए आपराधिक कानूनों में संशोधन करने वाला पश्चिम बंगाल पहला राज्य भी बन गया। विषाणु युद्ध अभ्यास अजमेर में भारत का महामारी के विरुद्ध चलाया गया अभ्यास है, क्या नाम है? विषाणु। महात्मा मंदिर गांधीनगर गुजरात में स्थित है। यहाँ एक सितंबर से सातवें राष्ट्रीय पोषण माह का शुभारंभ किया गया। एक पेड़ मां के नाम राष्ट्रव्यापी अभियान का आरंभ भी इसके साथ केंद्रीय मंत्री अन्नपूर्णा देवी के द्वारा किया गया। सिद्धार्थ अग्रवाल इंग्लिश चैनल को अकेले तैरकर पार करने वाले दुनिया के सबसे वृद्ध व्यक्ति बन गए। कौन?
सिद्धार्थ अग्रवाल, उनचास वर्ष इनकी उम्र है मात्र उनचास वर्ष इनकी उम्र है। अबू धाबी, संयुक्त अरब अमीरात की अबू धाबी में विदेशी धरती पर पहली बार आईआईटी का पूर्ण कैंपस, सारे कोर्स आईआईटी के इसमें चल, चलेंगे। शुरू हुआ, यह कैंपस किसका है? आईआईटी दिल्ली का कैंपस है। नई दिल्ली में सर्वोच्च न्यायालय की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर भारत मंडपम में जिला न्यायपालिका का राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित हुआ। यह सम्मेलन दो दिवसीय था। 31 अगस्त को इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किया गया। प्रधानमंत्री मोदी ने इस अवसर पर डाक टिकट जारी किए। वहीं 1 सितंबर को समापन समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने हिस्सा लिया। इन्होंने इसके साथ ही सर्वोच्च न्यायालय के नए नए ध्वज और प्रतीक चिन्ह का अनावरण किया। आपको बता दें, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 28 जनवरी 1950 को की गई थी। हिमाचल प्रदेश दसवीं अनुसूची के तहत अयोग्य विधायकों की पेंशन रोकने का विधेयक हाल ही में किस प्रदेश ने पारित किया? हिमाचल प्रदेश ने। दसवीं अनुसूची के तहत जो अयोग्य दल बदल कानून के तहत जो अयोग्य विधायक होंगे, उनकी पेंशन रोकने का विधेयक। सूरत, गुजरात के सूरत में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा जल संचय जन भागीदारी योजना की शुरुआत की गई। इसके तहत 24,800 वर्षा जल संचयन संरचनाओं के निर्माण का लक्ष्य रखा गया है। मिशेल बर्नियर फ्रांस के नए प्रधानमंत्री बने हैं। कौन? मिशेल बर्नियर। अंतरराष्ट्रीय एआई संधि, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संधि, तीन देशों के मध्य हुई है, यूएसए, ब्रिटेन और एक संस्था यूरोपियन यूनियन के मध्य। Council of Europe framework convention on artificial intelligence and human rights इस संधि का पूर्ण नाम है। उड़ीसा के भुवनेश्वर में भारत की पहली सिलिकॉन कार्बाइड सुविधा आरंभ हुई है। रणधीर सिंह पूर्व निशानेबाज हैं। एशियाई ओलंपिक परिषद के अध्यक्ष बनने वाले पहले भारतीय बने हैं Randhir Singh. B Palm regimen स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा एमडीआर टीबी के इलाज के लिए शुरू की गई पूर्णतः मुँह से लेने वाला उपचार है B Palm regimen. Port Blair का नया नाम क्या प्रस्तावित किया गया है? श्री विजयपुरम। विषय मिशन मौसम 2000 करोड़ रुपए के बजट के साथ कैबिनेट ने हाल ही में इस मिशन को मंजूरी दी। इसका लक्ष्य उन्नत मौसम निगरानी तंत्र का विकास करना है। पीएम ई ड्राइव योजना 10,900 करोड़ रुपए के साथ इस योजना को मंजूरी हाल ही में सरकार ने दी है। इलेक्ट्रिक व्हीकल के खरीद प्रक्रिया को सरल बनाने और उसको खरीद को प्रोत्साहित करने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। दीपाली थापा भारतीय मुक्केबाज हैं। अल एन यू संयुक्त अरब अमीरात में पहली एशियाई स्कूल चैंपियनशिप इन्होंने जीतकर इतिहास रच दिया। बराक या बरकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र अरब अरब जगत की पहली परमाणु सुविधा है जिसका आरंभ हुआ है। अल दफरा अबू धाबी संयुक्त अरब अमीरात में। आईएनएस मालपे और आईएनएस मुल्की माहे क्लास के क्रमशः चौथे और पाँचवें यह पोत हैं। स्वदेशी anti submarine warfare shallow watercraft हैं।
कोचीन शिपयार्ड में इनका निर्माण हुआ है, मालपे और मुल्की। वंदे मेट्रो भुज और अहमदाबाद के मध्य, याद रखिएगा भुज और अहमदाबाद गुजरात में, इनके मध्य भारत की पहली नमो भारत रैपिड रेल सेवा है, जिसका आरंभ प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किया गया। बांग्लादेश ने सैन्य अधिकारियों को 60 दिनों के लिए एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की शक्तियाँ दी हैं। किसने? बांग्लादेश ने। नई दिल्ली में हिंदी दिवस समारोह 14 सितंबर के अवसर पर अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया। हिंदी दिवस समारोह का भी आयोजन किया गया। जॉर्डन WHO के द्वारा कुष्ठ रोग मुक्त घोषित होने वाला पहला राष्ट्र कौन बन गया है? जॉर्डन। ऐक्य अभ्यास ऐक्य क्या है? नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी व सेना द्वारा चेन्नई में आयोजित दो दिवसीय अभ्यास है, जिसका नाम अभ्यास ऐक्य है। अंगकोर वाट मंदिर को टाइम्स ट्रेवल सूची, जो टाइम्स ऑफ़ India की सूची है, उसमें एशिया का सबसे अधिक फोटोजेनिक विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है। यूनेस्को का जो विश्व धरोहर स्थल है, उनमें सबसे अधिक फोटोजेनिक विश्व फोटोजेनिक विश्व धरोहर स्थल इसको घोषित किया गया है एशिया के स्तर पर। एनपीएस वात्सल्य स्कीम, जिसको हाल ही में सरकार ने मंजूरी दी, बजट 2024-25 में इसकी घोषणा हुई थी। हाल ही में इसको कैबिनेट ने स्वीकृति दी है सितंबर 2024 में। यह अवयस्क बच्चों के लिए शुरू की गई है, 18 वर्ष से कम आयु के बच्चों के लिए खोली जा सकती है। अंशदान की न्यूनतम सीमा इसमें एक हजार रुपए रखी गई है, अधिकतम सीमा कोई निर्धारित नहीं है। सुभद्रा योजना उड़ीसा सरकार के द्वारा प्रधानमंत्री के चौहत्तरवें जन्मदिन के अवसर उपलक्ष्य में उड़ीसा राज्य की महिलाओं को वित्तीय सहायता देने के लिए इसको आरंभ किया गया है। पात्र महिलाओं को, जो पात्र महिलाएँ कौन होंगी? 21 से 60 वर्ष की आर्थिक रूप से कमजोर महिलाएँ, इनको दस हजार रुपए तक की वार्षिक सहायता इसके तहत दी जाएगी। दो किस्तों में पांच पांच हजार की ये सहायता दी जाएगी। फिलेमोन यांग कैमरून के राजनयिक हैं, जो उन्नीस उन्यासीवें यूएनजीए सत्र के अध्यक्ष हैं। कौन? फिलेमोन यंग। आपको बता दें कि उन्यासीवें यूएनजीए सत्र को प्रधानमंत्री मोदी ने 23 सितंबर 2024 को संबोधित किया था। 10 सितंबर से ये सत्र शुरू हुआ था। अल्जीरिया सितंबर 2024 में BRICS bank NDB new development bank का नया सदस्य बना। कौन? अल्जीरिया। भास्कर क्या है? Bharat startup knowledge access registry. वाणिज्य व उद्योग मंत्रालय के द्वारा आरंभ स्टार्टअप India कार्यक्रम का यह भाग है भास्कर, स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए। आतिशी या आतिशी मार्लेना दिल्ली की तीसरी महिला चीफ मिनिस्टर बन गई हैं और दिल्ली की आठवीं चीफ मिनिस्टर बनी हैं। स्वर्गीय सुषमा स्वराज पहली थीं और दूसरी स्वर्गीय शीला दीक्षित थीं। सबसे लंबे समय तक स्वर्गीय शीला दीक्षित ही दिल्ली की मुख्यमंत्री रही हैं।
महाराष्ट्र के पुणे शहर में भारत का पहला कार्बन डाइऑक्साइड से मेथेनॉल पायलट प्लांट स्थापित हुआ है। Anura Kumara Dissanayake JVP JVP party के नेता हैं श्रीलंका के। श्रीलंका के नए राष्ट्रपति बने हैं। हरिनी अमरसूर्या तीसरी महिला प्रधानमंत्री बनी है श्रीलंका की। कैंसर मूनशॉट पहल क्वाड देशों की पहल है। इसका लक्ष्य इंडो पैसिफिक रीजन में कैंसर को कम करना है। क्वाड देश कौन कौन है? भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका। खनिज सुरक्षा वित्त नेटवर्क हाल ही में एफएसएफएन चर्चा में रहा। अमेरिका के द्वारा इसे वर्ष 2022 में शुरू किया गया था। चौदह देश और यूरोपियन यूनियन इसके सदस्य। Pact for the future UNGA के द्वारा हाल ही में उन्यासीवें सत्र जो यूएनजीए का था सितंबर में उसमें अपनाया गया। थ्री गार्जेस डैम यांग यांगली नदी हुबेई प्रांत जो चीन का है वहाँ पर स्थित है। दुनिया का सबसे बड़ा जल विद्युत संयंत्र है। नासा द्वारा हाल ही में चेतावनी दी गई कि यह डैम पृथ्वी के घूर्णन को प्रभावित कर सकता है। तृष्णा ये इसरो और फ्रांस का संयुक्त उपग्रह मिशन है, ऊपर हमने चर्चा की थी। विश्वस्य क्या है? आईटी मंत्रालय द्वारा लॉन्च ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी स्टैक है। विश्वस्य इसका नाम है। गुरुग्राम में ब्रिटेन के साउथ टेम्पन विश्वविद्यालय का परिसर स्थापित होगा। हैदराबाद में भारत की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिटी बनेगी। कहाँ? हैदराबाद में। भारत की पहली एआई सिटी। भारत दुनिया का सबसे बड़ा प्लास्टिक प्रदूषक घोषित किया गया है हाल ही में। हरियाणा स्कूलों में गुड मॉर्निंग की जगह जय हिंद कहने की हाल ही में घोषणा हरियाणा सरकार ने की थी, स्कूलों में बच्चों में देशभक्ति के भावना को बढ़ावा देने के लिए। मुंबई में नीति आयोग के द्वारा एडू सिटीज की स्थापना का प्रस्ताव दिया गया है। कहाँ पे? मुंबई में। किसके द्वारा? नीति आयोग के द्वारा। मराठी, बंगाली, असमी, पाली और प्राकृत पाँच भाषाओं को हाल ही में क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा मिला। अब कुल 11 क्लासिकल लैंग्वेज भारत में हो गई हैं मान्यता प्राप्त। हजारीबाग झारखंड में 2 अक्टूबर 2024 को प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा धरती आबा जनजाति ग्राम उत्कर्ष अभियान की शुरुआत की गई। मध्य प्रदेश ने, राज्य सरकार ने लू या हीट वेव को प्राकृतिक आपदा घोषित किया हाल ही में। किसने? मध्य प्रदेश ने। महाराष्ट्र में देशी गाय को राज्य माता का दर्जा दिया गया। इसके साथ ही ऐसा करने वाला देश का पहला राज्य बन गया। ट्रैकोमा आँखों की बीमारी होती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा भारत को ट्रैकोमा मुक्त प्रमाण पत्र जारी किया गया हाल ही में। लूपेक्स मिशन इसरो और जाक्सा जो जापान जापान की संस्था है, उसका संयुक्त चंद्र मिशन है जिसकी हाल ही में घोषणा की गई। तेलंगाना, बिहार व आंध्र प्रदेश के बाद जातिगत जनगणना आरंभ करने वाला तीसरा राज्य बन गया।
लद्दाख के लेह में इसरो के द्वारा भारत का पहला एनालॉग अंतरिक्ष मिशन लॉन्च किया गया। डिसलेक्सिया मानसिक विकार है एक प्रकार का। डिसलेक्सिया के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए हाल ही में भारत में विभिन्न सरकारी भवनों को, जैसे राष्ट्रपति भवन हो गया, इंडिया गेट आदि होगा, हो गया, लाल रंग के प्रकाश से प्रकाशित किया गया। ऑस्कर 2025 भारत की आधिकारिक प्रविष्टि क्या है? लापता लेडीज एक कॉमेडी और आ, सामाजिक संदेश देने वाली मूवी है। निर्माता निर्देशक इस मूवी की किरण राव हैं, आमिर खान की पूर्व पत्नी। Sunflower were first ones to know FTII के छात्र चिदानंद नाइक की लघु फ़िल्म है, जिसको live action short film category में क्वालिफाई किया गया है ऑस्कर के लिए। तो ये भी महत्वपूर्ण है, पूछ सकता है। उड़ीसा के भुवनेश्वर में अठारहवां प्रवासी दिवस सम्मेलन का आयोजन जनवरी 2025 में होगा। कहाँ? भुवनेश्वर में होगा। देहरादून का थानो गाँव भारत के पहले लेखक गाँव के रूप में जाना जा रहा है। इसका उद्घाटन पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किया। ठीक है, देहरादून उत्तराखंड का थानो गाँव। एक राष्ट्र एक चुनाव हाल ही में सरकार के द्वारा 18 सितंबर को 18 सितंबर 2024 को प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। अब ये प्रस्ताव संसद के पटल पे लाया जाएगा। देश में चुनाव को दो चरणों में आयोजित किया जाएगा। इसके अनुसार, प्रस्ताव के अनुसार लोकसभा और सभी विधानसभाओं का एक साथ चुनाव होगा पहले चरण में। दूसरा चरण प्रथम चरण के सौ दिनों के भीतर आयोजित होगा, जो स्थानीय निकायों का चुनाव होगा। उपयुक्त प्रस्ताव पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता वाली आठ सदस्यीय समिति की रिपोर्ट पर आधारित है। इस रिपोर्ट में इस प्रस्ताव का ज़िक्र था। 14 मार्च 2024 को यह रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी गई थी समिति के द्वारा, समिति के माध्यम से। समिति का गठन 2 सितंबर 2023 को किया गया था। इसमें एक अध्यक्ष अर्थात रामनाथ कोविंद और सात सदस्य थे। सचिव इसके नितेन चंद्र थे। इसका जो दोस्तों अगला पार्ट होगा, ये पार्ट था सभी पॉइंटर्स जितने भी थे वो हमने कवर कर लिए हैं। अगले पार्ट में हम पुरस्कारों को, सम्मानों को और सभी चीज़ों को जो पार्ट वाइज देखेंगे और वो छोटा छोटा जितने संभावित होंगे उनको हम लोग देखेंगे। यहाँ से सभी प्रश्न आपके बहुत महत्वपूर्ण हैं, सभी पॉइंट्स बहुत महत्वपूर्ण हैं, अति संभावित हैं। इस वीडियो को कई बार देख लीजिएगा, रिवाइज हो जाएगा। बीच में आवाज़ अभी दो तीन फैक्ट में चली गई थी तो फिर से रिकॉर्ड कर रहे हैं इसको। खनिज सुरक्षा वित्त नेटवर्क एमएसएफएन, ये क्या है? यूएसए के द्वारा वर्ष 2022 में शुरू किया गया था। 14 देश और यूरोपियन यूनियन इसमें शामिल हैं। हाल ही में भारत शामिल हुआ, इसलिए चर्चा में है। खनिज सुरक्षा वित्त नेटवर्क। कस्तूरी रंगन रिपोर्ट जो कि पश्चिमी घाट के अध्ययन से संबंधित है, 2012 में गठित हुई थी। कर्नाटक सरकार ने हाल ही में इस रिपोर्ट को खारिज कर दिया है।
प्रधानमंत्री मोदी तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटर व एक हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग सिस्टम का इन्होंने उद्घाटन हाल ही में किया है। परम रुद्र जो तीनों सुपर कंप्यूटर हैं, इनकी लागत 130 करोड़ रुपए की है। दिल्ली, पुणे और कोलकाता में ये स्थापित किए गए हैं। एचपीसी जो हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग सिस्टम है 850 करोड़ रुपए की लागत से इस सिस्टम को बनाया गया है। इनका नाम अर्का और अरुणिका है। ये पुणे और नोएडा में स्थापित किए गए हैं। मुख्यतः मौसम और जलवायु अनुसंधान के लिए इनको बनाया गया है।